अगर आप लोग मध्य प्रदेश के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें आप देखिए MPPSC हो गया आपका, चाहे आपके देखिए और भी व्यापम के एग्जाम होते रहते हैं, शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं, कांस्टेबल पुलिस के लिए होता रहता है, एसआई दरोगा के लिए होता रहता है, और आप देखते हैं कि आपके पटवारी, जेल प्रहरी, इस तरह के अनेकों एग्जाम होते हैं। और इन सब के अगर आप लोगों ने पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखे होंगे तो करंट अफेयर्स से अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आज की इस क्लास में हम लोग जनवरी 2022 की जो घटनाएं रही हैं उनसे आपके महत्वपूर्ण कौन-कौन से पॉइंट हो सकते हैं उन्हें हम लोग एक-एक करके देख लेते हैं। पहले मध्य प्रदेश के बारे में कुछ सामान्य जानकारी देख लेते हैं। आप लोग ये मध्य प्रदेश का map देख रहे हैं और जब भी आप लोग मध्य प्रदेश के बारे में कुछ पढ़ते हैं ना तो map का सहारा लेकर पढ़ा करिएगा और बेहतर तरीके से आप लोग समझ पाएंगे। ये देखिए हमारा प्यारा भारत है और इसमें आप देखेंगे मध्य प्रदेश बीच में देखने को मिलेगा। इसे आप लोग हृदय प्रदेश भी कहते हैं, टाइगर प्रदेश भी कहते हैं, नदियों का मायका भी कहते हैं, सोया प्रदेश भी कहते हैं। भोपाल इसकी राजधानी है। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। इसकी सीमा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ से लगती है। छत्तीसगढ़ पहले मध्य प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था और जब तक छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का हिस्सा था क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य भारत में मध्य प्रदेश था। लेकिन अब आप सभी जानते हैं कि 1 नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ राज्य बन गया था और अब क्षेत्रफल में दूसरे नंबर पर है। पहले पर राजस्थान, दूसरे पर मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल 3,08,245 वर्ग किलोमीटर में देखने को मिलेगा। और यहाँ विधानसभा सीटों की बात करें तो 230 सीटें हैं। लोकसभा में आप देखते हैं कि 29 सीटें हैं। राज्यसभा में आपको 11 सीटें देखने को मिलेंगी। यहाँ का अगर उच्च न्यायालय हाई कोर्ट देखें ना तो वो आपको जबलपुर में देखने को मिलेंगी। इसकी दो खंडपीठ हैं, एक आप देखेंगे इंदौर, दूसरी ग्वालियर। और अच्छे से आप लोग देख लीजिए यहाँ मध्य प्रदेश के map को। देखिए मुरैना सबसे उत्तर में देखने को मिल रहा है, सबसे दक्षिण में बुरहानपुर, सबसे पूर्व में आप सिंगरौली, सबसे पश्चिम में अलीराजपुर, ठीक है। और सागर आप देखते हैं बीचों बीच में देखने को मिलता है, तो ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो चलिए इसमें हम लोग पहला, पहली खबर देखते हैं। 1 जनवरी 2000 कब की है? 2022 की ये खबर है कि मध्य प्रदेश ग्वालियर की नीरू सिंह ज्ञानी को मझगांव डॉक लिमिटेड के निदेशक म-, मनोनीत किया गया है। इनका क्या नाम है? नीरू सिंह ज्ञानी। ये कहाँ की है? आप देखें ग्वालियर की है। एमडीएल ने नीरू सिंह ज्ञानी के साथ हैदराबाद मल्लिकार्जुन राव, मल्लिकार्जुन राव और गुजरात के शंभू प्रसाद तोंडिया को भी नियुक्त किया है।
और याद रहे, एमडीएल कंपनी भारत सरकार सुरक्षा मंत्रालय का सार्वजनिक उपक्रम है जो समुद्री जहाज और पनडुब्बी का निर्माण करता है। और वर्तमान में नीरू सिंह ज्ञानी पंजाब पंजाबी साहित्य अकादमी मध्य प्रदेश संस्कृति परिषद की निदेशक के रूप में काम कर रही हैं और निदेशक के साथ भी एमडीएल का कार्य भी देखेंगे। उन्होंने मुंबई स्थित एमडीएल कार्यालय पहुंचकर अपना पदभार भी संभाला और प्रथम निदेशक के रूप में बैठक में हिस्सा भी लिया। वे एमडीएल द्वारा आयोजित निदेशक मंडलों की बैठक में समय समय पर भाग लेंगी। उनका कार्यकाल तीन साल का होगा। कितना? तीन साल का आपको देखने को मिलेगा, ये भी आप लोग याद रखिएगा इसमें, ठीक है। अगला अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। अगली खबर क्या कह रही है? एक जनवरी 2022 की खबर है कि मध्य प्रदेश में आंगनबाड़ी केंद्रों को मजबूत करने के लिए समुदाय की भागीदारी बढ़ाने के लिए उद्देश्य से अडॉप्ट इन आंगनबाड़ी कार्यक्रम प्रारंभ किया गया है। अगर आपसे पूछे कि अडॉप्ट इन आंगनबाड़ी कार्यक्रम किससे संबंधित है? आंगनबाड़ियों से संबंधित है। कार्यक्रम में आंगनबाड़ी केंद्रों को अपनाने के लिए जनप्रतिनिधि, शासकीय कर्मी, सामाजिक कार्यकर्ता, सामाजिक संगठन, गैर शासकीय संस्थाएं, औद्योगिक संस्थाएं और अन्य संगठन अधोसंरचना, आंगनबाड़ी संचालन और पोषण सुधार आदि गतिविधियों में सहयोग कर सकते हैं। आंगनबाड़ी केंद्रों को अपनाने के लिए आंगनबाड़ी भवन और परिषद के लिए भूमि, आंगनबाड़ी भवन और कक्षों का निर्माण, पूर्व से निर्मित भवनों का सुधार, रंगरोदन रंगरोगन, पूर्व से निर्मित भवनों की बाउंड्री वॉल का निर्माण करना, केंद्र में हेडपंप की स्थापना, बच्चों के लिए सुलभ शौचालय आदि के निर्माण में अपना सहयोग देना। और इसके अतिरिक्त आंगनबाड़ी संचालन में सहयोग के लिए आउटडोर, इंडोर खेल सामग्री का प्रदान करना, बच्चों को यूनिफॉर्म उपलब्ध कराना, केंद्र के संचालन में आवश्यक सामग्री जैसे पंखा, फर्नीचर, घड़ी, बर्तन आदि उपलब्ध भी करा सकते हैं। साथ ही जनप्रतिनिधि बच्चों के पोषण सुधार के लिए आवश्यक वित्तीय अथवा पोषण सामग्री का प्रदान कर अति कम वजन वाले बच्चों को पोषण पुनर्वास केंद्रों में भेजने के लिए आवश्यक सहयोग और उनके परिवार को आवश्यकता अनुसार वित्तीय सहयोग और सामग्री के रूप में सहायता भी प्रदान कर सकते हैं। आंगनबाड़ी केंद्रों को अपनाने के लिए जिला स्तर पर जिला कलेक्टर को सहयोग राशि प्रदान की जा सकेगी। राशि चेक अथवा बैंक ड्राफ्ट के रूप में भी स्वीकार की जाएगी। अगली खबर आप देखेंगे, हाल ही में मध्य प्रदेश के पशुपालन और डेयरी मंत्री प्रेम सिंह पटेल ने विभागीय अधिकारियों को ब्रुसेला टीकाकरण अधिनियम अभियान में चार से आठ माह की गौ भैंस वंशीय बच्चियों का टीकाकरण सुनिश्चित करने के लिए निर्देश दिया है। ब्रुसेला टीकाकरण जो गाय और भैंस के बच्चे होते हैं ना, उन चार से आठ माह के, उन्हीं को लगाने की बात हो रही है। पशुपालन मंत्री प्रेम सिंह पटेल ने बताया कि ब्रोसो ब्रोसिलोसिस बीमारी की रोकथाम के लिए राष्ट्रीय पशुधन स्वास्थ्य एवं रोग नियंत्रण कार्यक्रम में प्रदेश में 1 जनवरी से 31 जनवरी 2022 तक निःशुल्क ब्रुसेला टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है और पशुपालकों ने से अभियान का भरपूर लाभ उठाने की अपील भी करते हुए प्रेम प्रेम सिंह पटेल ने कहा कि ब्रोसो ब्रोसिलोसिस रोग गौ भैंस वंशीय पशु पशुओं में प्रजनन संबंधी बीमारी है, प्रजनन संबंधी बीमारी है जो ब्रोसोलोसिस एवर्टस जीवाणु के कारण होती है। इस जीवाणु का नाम रखिएगा। इस रोग के लक्षणों में बुखार, गर्भावस्था के अंतिम चरण में गर्भपात, बांझपन, हीट में देरी, लेक्टेशन में बाधा आदियों से बच्चियों की हानि और दूध के उत्पादन में कमी होगी। और ये चार से आठ माह की उम्र के गौ भैंस वंशीय बच्चियों का जीवन काल में एक बार टीकाकरण कर उन्हें ब्रोसोसिस रोग से बचाया जा सकता है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। अब आप देखिए स्वस्थ नहीं रहेंगे गाय भैंस तो दूध कम देंगे। चार फरवरी जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद की बैठक हुई। और जब आप देखते हैं कि मंत्रिपरिषद की कोई बैठक होगी तो उसमें आप देखेंगे स्वाभाविक सी बात है कि कुछ फैसले लिए जाएंगे। तो मंत्रिपरिषद की बैठक में आनंद विभाग का गठन किया गया है, ये आप लोगों को याद रखना चाहिए। आनंद विभाग का गठन एवं अध्यात्म विभाग का नाम परिवर्तित करके धार्मिक न्यास और धर्मस्व विभाग करने के लिए कार्य नियम में संशोधन का अनुमोदन किया गया है। और मंत्रिपरिषद ने strengthening teaching learning and results for status stars कार्यक्रम के क्रियान्वयन की सैद्धांतिक स्वीकृति दी है। स्टाफ भारत सरकार का कार्यक्रम है जिसमें छह राज्य शामिल हैं, एक मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, राजस्थान, केरल, इसमें मध्य प्रदेश भी शामिल है। और स्टार्स कार्यक्रम का उद्देश्य स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता और शासन विधि गवर्नेंस का सुधार है। और स्टार्स परियोजना में ऐसी गतिविधियां और नवाचार प्रस्तावित हैं जो समग्र शिक्षा अभियान में प्रावधानित नहीं किए जा सकते हैं। और स्टार्टअप परियोजना में सबके लिए शिक्षा, समग्र शिक्षा अभियान, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 और संपूर्ण विद्यालय दृष्टिकोण शामिल रहेंगे। और मध्य प्रदेश पावर जनरेटिंग कंपनी ने में अमरकंटक ताप विद्युत गृह चचाई में 1660 मेगावाट क्षमता की सुपर क्रिटिकल तकनीकी आधारित ताप विद्युत विस्तार इकाई, जिसका क्रियान्वयन Madhya Pradesh power generating company limited और एवं कोल इंडिया लिमिटेड की सहायक कंपनी एस ई सी एल के मध्य गठित संयुक्त उपक्रम द्वारा किया जाना प्रस्तावित है। इसके लिए नीतिगत सैद्धांतिक स्वीकृति भी दी गई है इस केस में, इस बैठक में। और प्रस्तावित परियोजना की अनुमान लागत आप देखें चार हजार छह सौ पैंसठ करोड़ सतासी लाख रुपए है। परियोजना के लिए राज्य शासन द्वारा पंद्रह प्रतिशत राशि अंश पूंजी के माध्यम से दी जाएगी। और योजना के उपार्जन कार्य में संलग्न राज्य की विभिन्न एजेंसियों की हानि तथा प्रतिपूर्ति के संबंध में मापदंड नियत करने के लिए कृषि उत्पादन आयुक्त की अध्यक्षता में समिति गठित होगी। और इसमें खाद्य एवं सहकारिता, कृषि, पंचायत एवं ग्रामीण विकास एवं वित्त विभाग के अधिकारी भी शामिल होंगे। और मंत्रिपरिषद ने प्रदेश में पशुपालन डेयरी विभाग में भारत सरकार की नवीन राष्ट्रीय पशुधन मिशन योजना का क्रियान्वयन करने का निर्णय भी लिया है। और राष्ट्रीय पशुधन मिशन योजना को वर्ष 2014-15 में प्रारंभ किया गया था, जिसका उद्देश्य मुख्यतः पशु नस्ल विकास, रोजगार सृजन, पशुओं की उत्पादकता बढ़ाना, अनुसंधान कर मैदानी स्तर पर लाना और आप देखिए उद्यमिता विकास करना है। और राष्ट्रीय पशुधन मिशन में उक्त गतिविधियों को शामिल कर तीन उप उप मिशन बनाए गए हैं। पहला पशुधन एवं कुक्कुट के नस्ल विकास पर उप मिशन, दूसरा चरी चारा विकास उप मिशन और तीसरा है इनोवेशन तथा विस्तार उप मिशन। और राष्ट्रीय पशुधन मिशन के क्रियान्वयन से राज्य में पशुओं की नस्ल में सुधार होगा, पशुओं की उत्पादकता में वृद्धि होगी और नवीन तकनीकी विकसित होकर जमीनी स्तर पर पहुंचेगी, ऐसे पशुपालकों की आय में वृद्धि होगी। तो ये भी आप लोग पढ़ लीजिएगा।
और देखिए बैठक में कई फैसले लिए जाते हैं मंत्रिपरिषद की इस तरह। फिर आप देखिए 4 जनवरी 2022 की घटना है। मध्य प्रदेश में पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड जबलपुर द्वारा अधोसंरचना संबंधी नए कार्यों का एस्टीमेट तैयार करने और सर्वे के कार्य के लिए जीआईएस सर्वे मोबाइल ऐप तैयार किया गया है। ठीक है, विद्युत क्षेत्र से जुड़ा हुआ है जीआईएस सर्वे मोबाइल ऐप। इस मोबाइल ऐप को प्रदेश की तीनों विद्युत वितरण कंपनियों में लागू किया गया है और इस ऐप के निर्माण से उपभोक्ताओं के लाइन विस्तार संबंधी आवेदनों के निराकरण में गति आएगी और एस्टीमेट और सर्वे कार्यों को सटीक तथा पारदर्शी बनाया जाएगा। जीआईएस सर्वे मोबाइल ऐप से एस्टीमेट एवं सर्वे का कार्य करने के लिए मोबाइल ऐप से संबंधित स्थान पर ले जाकर ही जानकारी दर्ज की जा सकेगी और दर्ज हुई जानकारी को परिवर्तित नहीं किया जा सकेगा और इसलिए इस ऐप की से की गई कार्यों की गणना सटीक और त्रुटिहीन प्राप्त होगी। और कंपनी के मुख्य महाप्रबंधक कार बी के जैन ने फील्ड में जाकर मोबाइल ऐप के कार्य प्रणाली का अधिकारियों के साथ परीक्षण भी किया है और ऐप की विश्वसनीयता को परखा है और सभी परीक्षणों में सफल होने के उपरांत ही जीआईएस सर्वे ऐप को लागू किया गया है। और जीआईएस सर्वे ऐप में दर्ज जानकारी उच्चाधिकारियों को तत्काल दिखाई देगी और इससे संबंधित प्रकरणों में स्वीकृति प्रदान करने में अनावश्यक विलंब नहीं होगा, तो ये भी याद रखिएगा। अगली खबर है हमारी चार पाँच जनवरी 2022 को स्कूल शिक्षा स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार ने शासकीय नवीन कन्या उच्चतर माध्यमिक विद्यालय तुलसी नगर में शैक्षणिक मेले का शुभारंभ किया है। और इस अवसर पर मंत्री ने 3 जनवरी से शुरू हुए 15 से 18 वर्ष आयु के वर्ग के बच्चों को प्रदेशव्यापी कोविड टीकाकरण में प्रथम डोज लगवाने वाले छात्राओं को प्रमाण पत्र भी दिए। साथ ही वैक्सीनेशन के लिए विद्यालय की टीम के सदस्यों को भी प्रमाण पत्र देकर सम्मानित किया है। मेले में माध्यमिक, उच्चतर माध्यमिक स्तर के विज्ञान, गणित, आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स, वाणिज्य से संबंधित सभी प्रकार के 150 मॉडल रखे गए हैं। मेले में विज्ञान नाटिका एवं जादू नहीं विज्ञान का आयोजन भी किया गया और विद्यालय में मॉडल के तौर पर आए हुए कोरोना वायरस मास्क, मोटू पतलू के कार्ट पतलू के कार्टूनों से विद्यार्थियों को आकर्षित किया है। इससे क्या हो कि आप देखेंगे कि लोग समझदार हों और जागरूक हों। 5 जनवरी 2022 की घटना है। हैंडलूम एक्सपो भोपाल हाट बाजार में आयोजित कार्यक्रम में संत रविदास मध्य प्रदेश हस्तशिल्प एवं हथकरघा विकास निगम द्वारा प्रदेश के 15 शिल्पियों को राज्य स्तरीय कबीर बुनकर और विश्वकर्मा सम्मान से सम्मानित किया गया है। किसके? कबीर बुनकर और विश्वकर्मा सम्मान से। आयुक्त हथकरघा एवं रेशम रेशम सुरभि गुप्ता और संत रविदास मध्य प्रदेश के हस्तशिल्प हथकरघा विकास निगम प्रबंधक संचालक अनुभव श्रीवास्तव ने प्रदेश के प्रसिद्ध बुनकरों तथा हस्तशिल्पियों को वर्ष 2018-19, 2019-20 और 2021 के लिए इन पुरस्कारों से सम्मानित किया है। और ये आयुक्त ने कहा है कि राज्य सरकार द्वारा बुनकरों की कला का संरक्षण और संवर्धन किया जा रहा है और इसी उद्देश्य से राज्य सरकार द्वारा प्रतिवर्ष कबीर और विश्वकर्मा पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। और राज्य स्तरीय कबीर बुनकर एवं विश्वकर्मा पुरस्कार के रूप में प्रथम स्थान जो प्राप्त करता है उस विजेता को 1 लाख रुपए, जो दूसरा स्थान प्राप्त करता है उसे पचास हजार रुपये, तृतीय स्थान प्राप्त करने वाले को पच्चीस हजार रुपये की राशि, शॉल और प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। और कबीर बुनकर पुरस्कार अगर 2018-19 के लिए अगर देखें तो प्रथम पुरस्कार घासीराम लालमणि को दिया गया है, चंद चंदेरी के हैं, कहाँ के? चंदेरी के हैं।
2018-19 के लिए प्रथम पुरस्कार घासीराम लालमणि को दिया गया, चंदेरी के हैं। द्वितीय पुरस्कार विकास वंडे को दिया गया, महेश्वर के हैं। और तृतीय पुरस्कार अनिल मुकाती को दिया गया, महेश्वर के हैं। इन नाम आप लोगों को जरूर याद रखना है। वहीं अगर हम लोग 2019-20 के लिए देखें तो प्रथम पुरस्कार रुबीना बी खान को दिया गया है, ये महेश्वर की हैं। द्वितीय पुरस्कार रेखाबाई कोहली को दिया गया, चंदेरी की हैं। तृतीय पुरस्कार पन्नालाल खरे को दिया गया, ये महेश्वर के हैं। ठीक है। और राज्य स्तरीय विश्वकर्मा पुरस्कार 2020-21 के लिए प्रथम पुरस्कार संयुक्त रूप से सुगंधा जैन इंदौर की हैं और मोहम्मद काजिम खत्री धार के हैं। द्वितीय पुरस्कार संयुक्त रूप से मोहम्मद मोहसिन छिपा उज्जैन की हैं और सुभाष पोयाम भोपाल के। और तीसरा पुरस्कार संयुक्त रूप से बलदेव बागमारे को बैतूल के हैं, डॉक्टर राजीव नाफड़े को होशंगाबाद के हैं। वहीं प्रोत्साहन पुरस्कार हयात गुट्टी उज्जैन और मोहम्मद आसिम उज्जैन, अब्दुल करीम खत्री धार को प्रदान किया गया है। तो ये पुरस्कार भी याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। 5 जनवरी 2022 की घटना है। मध्य प्रदेश शासन ने centre for climate change and एवं सस्टेनेबल डेवलपमेंट जलवायु परिवर्तन सतत विकास संस्थान का विलय पर्यावरण नियोजन और समन्वय संगठन इफ्को में कर दिया है। किसमें? इफ्को में कर दिया है। याद रहे, पर्यावरण मंत्री की अध्यक्षता में जलवायु परिवर्तन सतत विकास संस्थान की वार्षिक सभा की बैठक में इसका विघटन इफ्को में करने का निर्णय लिया है। किसमें? इफ्को में। और राज्य शासन द्वारा पर्यावरण विभाग में वर्ष 2009 में सीडीएम एजेंसी का गठन सोसाइटी अधिनियम में किया गया था और इसके बाद सीडीएम एजेंसी का नाम परिवर्तित करके centre for climate change and sustainable development किया गया। और राज्य शासन द्वारा इफ्को में राज्य राज्य जलवायु परिवर्तन और ज्ञान प्रबंधन केंद्र की स्थापना कर इफ्को को राज्य डेजिग्नेटेड एजेंसी का दायित्व सौंपा गया। और इस ज्ञान की केंद्र की गतिविधियों और मानव संसाधन के लिए केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन ज्ञान मिशन के तहत अनुदान भी दिया जाता है। ये भी याद रखिएगा। अगली खबर है, 5 जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश विधि विधायी मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने बताया कि राजपथ में प्रकाशन के साथ ही मध्य प्रदेश लोक एवं निजी संपत्ति के नुकसान का निवारण नुकसान की वसूली अधिनियम 2021 का तत्काल प्रभाव से लागू किया गया। अगर अगर नुकसान पहुंचाएंगे ना सरकारी संपत्ति निजी संपत्ति को तो भुगतान करना पड़ेगा आपको। और इस अधिनियम को 3 जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल द्वारा अनुमति प्रदान की गई है। और उन्होंने कहा कि आंदोलन, हड़ताल, बंद, दंगों, सांप्रदायिक अन्यथा या अन्यथा लोक अशांति, अभ्याप्ति और या इसके समान गतिविधियों के नाम पर सार्वजनिक और निजी संपत्ति को बड़े स्तर पर नुकसान पहुंचाने वालों के विरुद्ध कानूनी सम्मत सख्त कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। और विधि मंत्री डॉक्टर मिश्रा ने बताया कि संपत्तियों को नुकसान पहुंचाने में संलिप्त रहने वाले लोगों से कानूनी जुर्माना वसूली का प्रावधान भी शामिल है और संपत्ति के नुकसान की राशि के निर्धारण और दावे के लिए दावा अधिकरण का गठन भी प्रावधानित है। तो ध्यान दीजिए, अब अगर आंदोलन में शामिल होते हैं तो सरकारी संपत्ति को नुकसान मत पहुंचाइए, वरना उसकी वसूली भी आपसे ही की जाएगी।
6 जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश के किसान कल्याण और कृषि विकास मंत्री कमल पटेल और एमएसएमई मंत्री ओम प्रकाश सकलेचा ने खरगोन जिले के सनावद में नौ करोड़ अड़सठ लाख तिरासी हजार रुपए की लागत से बनने वाली एग्रो वेस्ट फूड क्लस्टर की भूमि का पूजन किया है। कहाँ? खरगोन जिले में के सनावद में। और याद रखिए राशि भी आप लोग याद रखिए नौ करोड़ अड़सठ लाख तिरासी हजार रुपए। और इस क्लस्टर के निर्माण में भारत सरकार के द्वारा पांच करोड़ रुपए की राशि प्रदान की जा रही है, जबकि प्रदेश सरकार के द्वारा चार करोड़ अड़सठ लाख रुपए प्रदान किए जा रहे हैं। भारत सरकार द्वारा देश में निर्मित किए जा रहे तेरह नए क्लस्टरों में से सनावद का क्लस्टर भी शामिल है और इसके निर्मित हो जाने से क्षेत्र में कई उद्योगों की स्थापित होने की संभावना है और इससे क्षेत्र के युवाओं को अधिक से अधिक रोजगार भी प्राप्त होंगे। कृषि विकास मंत्री ने कहा है कि खरगोन जिले के काटकूट क्षेत्र में के अस्सी गांव के किसानों को लाभान्वित करने के लिए शीघ्र दो हजार आठ सौ तिरासी करोड़ रुपए की सिंचाई उद्यान योजना का भूमि पूजन किया गया जाएगा। और एमएससी मंत्री ने कहा है कि खरगोन क्षेत्र में कपास का अत्यधिक मात्रा में उत्पादन होता है और यहाँ पर टेक्सटाइल पार्क विकसित किया जाएगा। इसके विकसित होने से क्षेत्र के हजारों युवाओं को रोजगार भी प्राप्त होगा और कपास के उत्पादन के बाद टेक्सटाइल मिलों में कपड़ों का उत्पादन भी होगा। राज्य सरकार द्वारा उद्योग लगाने के लिए करोड़ रुपए की अनुदान राशि प्रदान उपलब्ध कराई जा रही है। एक करोड़ रुपए तक के उद्योग लगाने पर चालीस परसेंट और दस करोड़ रुपए के उद्योग के लिए पचास परसेंट अनुदान प्रदान किया जाएगा। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसमें। आगे चलते हैं। सात जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगू भाई पटेल ने मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की नवीन वेबसाइट का राजभवन में लोकार्पण किया है। वेबसाइट उन्नत तकनीक के साथ जी आई जी डब्ल्यू और एवं G W C A G two point zero के मापदंडों की प्रणाली के अनुरूप विकसित की गई है। यानी कि MPPSC की नई साइट आ चुकी है। और जब भी MPPSC के बारे में कुछ जानना होता है तो आप लोग उसकी मेन ऑफिशियल साइट पर जाया करिएगा। एक काम आप लोग बताइए, MPPSC की स्थापना कब हुई थी इस संस्था की? इस योजना फ्रेंडली यूजर फ्रेंडली इंटरफेस प्रणाली के आधार पर अभ्यर्थियों को सुगमता से सूचनाओं की प्राप्ति हो सकेगी। अभ्यर्थियों को आयोग से संबंधित समस्त जानकारी और सूचनाएं नवीन वेबसाइट पर उपलब्ध होंगी। राज्यपाल ने नवीन वेबसाइट के लोकार्पण अवसर पर आयोग की गरिमा के अनुरूप पारदर्शिता और कार्य तत्परता की दिशा में किए जा रहे नवाचारों की सराहना भी की है। उन्होंने आशा व्यक्त करते हुए कहा है कि इस नवीन वेबसाइट के माध्यम से प्रतिभागी को समुचित जानकारी सुगमता और शीघ्रता से प्राप्त होगी और सीधा साथ ही आयोग की पारदर्शी कार्यप्रणाली और अधिक मजबूत होगी, ये भी कहा गया है। अगली खबर है, सात जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश के एमएससी सचिव पी नरहरि ने बताया कि राज्य शासन राज्य शासन बारह जनवरी को युवा दिवस पर प्रदेश के सभी जिलों में रोजगार मेला लगाकर बड़ी संख्या में युवाओं को स्वरोजगार भी देगी। और इन्होंने बताया कि मध्य प्रदेश में स्वरोजगार की अपार संभावनाओं के दृष्टिगत विभिन्न विभागों और बैंकों के माध्यम से कई स्वरोजगार योजनाओं का संचालन भी किया जा रहा है। इसमें आप देखिए, प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना, मुख्यमंत्री ग्रामीण पथ विक्रेता योजना, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, स्टैंड अप इंडिया योजना, प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन और शहरी शहर, राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन आदि प्रमुख योजनाएं संचालित की जा रही हैं। जब आप लोग मुख्य परीक्षा में लिखेंगे ना तो आत्मनिर्भर योजनाओं में इनमें इनमें शामिल कर सकते हैं। सचिव ने कहा है कि राज्य शासन द्वारा स्वरोजगार प्रोत्साहन देने के लिए महत्वाकांक्षी मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना प्रारंभ की गई है और जिससे बड़ी संख्या में युवाओं को स्वरोजगार से जोड़ा जाएगा। और इसी उद्देश्य से 12 जनवरी 2022 को विदेश व्यापी स्वरोजगार रोजगार दिवस मनाने का निर्णय भी लिया गया है और इसमें सभी जिलों मुख्यालयों पर जिला स्तरीय कार्यक्रम और एक राज्य स्तरीय कार्यक्रम किया जाएगा। और राज्य एवं जिला स्तर के कार्यक्रमों में लाभार्थियों के को स्वीकृति वितरण पत्र दिए जाएंगे। पूर्व से स्वरोजगार में स्थापित अनुभव लोग अनुभवी लोगों से रोज स्वरोजगार के इच्छुक व्यक्तियों का परिचय करवाया जाएगा और जिससे उनके अनुभव का लाभ युवाओं को मिल सके और साथ ही स्वरोजगार योजनाओं के लाभान्वित सबल और स्थापित हितग्राहियों द्वारा निर्मित सामग्रियों की प्रदर्शनी, स्वरोजगार योजना अंतर्गत स्वनियोजन के संबंध में विषय विशेषज्ञों के माध्यम से सम्मिलित सम्मेलन में सम्मिलित होने वाले युवाओं को परामर्श और मार्गदर्शन उपलब्ध कराया जाएगा। मेले में विभिन्न विभागों, बैंकिंग संस्थाओं इत्यादि के स्टॉल लगाए जाएंगे और जहां युवा वर्ग को रोजगार योजनाओं, स्वरोजगार की संभावना, बैंकिंग सुविधा आदि की जानकारी भी मिलेगी। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। 7 जनवरी 2022 को पंडित कुंजीलाल दुबे राष्ट्रीय संसदीय पीठ भोपाल में संसदीय प्रश्न मंच प्रतियोगिता के प्रतिभागी विजेताओं को पुरस्कार वितरण किए गए हैं। और संसदीय विद्यापीठ के संचालन डॉक्टर प्रतिभा यादव ने बताया कि विद्यापीठ द्वारा भोपाल में पहली बार शासकीय एवं अशासकीय विद्यालयों के विद्यार्थियों के मध्य संसदीय प्रश्न मंच प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। आयोजन में 17 विद्यालयों की टीम ने हिस्सा लिया था। इसमें से 5 टीमों का चयन किया गया और प्रतियोगिता में संसदीय विषय से संबंधित rapid fire, buzzer round, passing round, audio video round और सरप्राइज राउंड के माध्यम से प्रश्न पूछे गए। मंच प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार सरस्वती बाल मंदिर उच्चतर माध्यमिक विद्यालय, द्वितीय पुरस्कार दिल्ली पब्लिक स्कूल और तृतीय पुरस्कार संत श्री आसाराम जी बापू गुरुकुल के विद्यार्थियों को दिया गया। ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला अगली खबर है 9 जनवरी 2022 को भोपाल स्थित भोपाल हाट में नेशनल हैंडलूम एक्सपो 2021-22 का समापन विभिन्न प्रतियोगिताओं के विभिन्न विजेताओं को पुरस्कार वितरण के साथ हुआ है। एक्सपो का आयोजन 26 दिसंबर 2021 से 9 जनवरी 2022 तक किया गया और संत रविदास खादी एवं ग्रामीण बोर्ड की प्रबंध संचालक अनुभा श्रीवास्तव ने समारोह में विभिन्न प्रतियोगिताओं के विजेताओं को सम्मानित भी किया। और इनमें आप देखेंगे स्कूली छात्र छात्राओं, बुनकरों एवं परिधान डिजाइन से जुड़े पाठ्यक्रम के स्टूडेंट प्रमुख रूप से शामिल थे। और एक्सपो में रंगोली प्रतियोगिता में 19 प्रतिभागी शामिल हुए और इसमें प्रथम पुरस्कार आनंद विद्या स्कूल की छात्रा रिद्धिमा अग्रवाल को, द्वितीय पुरस्कार आदर्श उच्च माध्यमिक विद्यालय के छात्र मुकेश सिंह को और तृतीय पुरस्कार अंकुर हायर सेकेंडरी स्कूल की छात्रा महक साहू को दिया गया। विजेताओं को नगद और राशि और सम्मान पत्र दिए गए। स्टॉल डिस्प्ले प्रतियोगिता का प्रथम पुरस्कार प्रीति मालवीय, ट्विंकल और खुशी मेहता के समूह को ने जीता है। द्वितीय पुरस्कार क्रांति मेधा मालवीय और तनु तनु चक्रवर्ती और दीपिका साहू को दिया गया। विजेताओं को नगद राशि सम्मान पत्र प्रदान किए गए और साथ ही विभिन्न राज्यों से आए बुनकरों और हस्तशिल्पियों को भी सम्मानित किया गया है। और याद रहे, नेशनल हैंडलूम एक्सपो में 15 राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों की विभिन्न सांस्कृतिक छटा देखने को मिली। मध्य प्रदेश सहित हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, जम्मू कश्मीर, गुजरात, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, बिहार, कर्नाटक, दक्षिण भारत के बुनकरों ने भी अपने हुनर का प्रदर्शन किया है इसमें। ठीक है, अगली खबर है, हाल ही में मध्य प्रदेश के शिल्पकार मुबारक खत्री को उनके उत्कृष्ट कारीगरी, उनकी पारंपरिक शिल्पी बाग शिल्प बाग पेंटिंग पेंट में महत्वपूर्ण योगदान के लिए अंतर्राष्ट्रीय शिल्प पुरस्कार 2021 हेतु चुना गया है। इनका नाम क्या है? मुबारक खत्री। यह अंतर्राष्ट्रीय सम्मान खत्री को master artisan of the year श्रेणी के तहत मिला है। पुरस्कार शिल्प ग्राम संगठन द्वारा दिया जा रहा है। शिल्प ग्राम विश्व शिल्प परिषद की राष्ट्रीय इकाई है और अंतर्राष्ट्रीय शिल्प पुरस्कार के लिए लगभग 40 देशों से नामांकन प्राप्त हुए, जिनमें मध्य प्रदेश के शिल्पकार मुबारक खत्री का चयन हुआ है। मुबारक ने अपने पारंपरिक शिल्प के पुनरुद्धार पर काम किया है। मुबारक खत्री को उनके आधुनिक नवाचारों बाघ के शिल्प में योगदान के लिए 2017 में के राष्ट्रीय हस्तशिल्प पुरस्कार के लिए भी चुना गया था, जो आने वाले दिनों में भारत के राष्ट्रपति द्वारा उन्हें दिया जाएगा। मुबारक खत्री ने अपनी पारंपरिक कला को समर्पण के साथ संरक्षित भी किया है और सैकड़ों आदिवासी युवाओं को प्रशिक्षित कर उन्हें इस शिल्प के माध्यम से अपनी आजीविका कमाने के लिए योग्य भी बनाया। शिल्पकार मुबारक खत्री ने कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनियों में अपनी रचनाओं का प्रदर्शन भी किया है, तो ये भी याद रखिएगा। अगली खबर है 10 जनवरी 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रदेश की पंचायतों के कार्यों की ग्रेडिंग की जाएगी। जो पंचायतें अच्छा काम करेंगी उन्हें पुरस्कार भी दिया जाएगा। हर पंचायत की विकास योजना बनाएगी, उन पर अमल कर स्मार्ट विलेज बनाए जाएंगे। स्मार्ट सिटी की बात तो हो रही है, स्मार्ट विलेज की बात हो। मुख्यमंत्री ने मंत्रालय में पंचायत एवं ग्रामीण विभाग के कार्यों की समीक्षा के दौरान ये बातें कही है। उन्होंने विभाग द्वारा गांव-गांव में कचरा संग्रहण और परिवहन के लिए बनाए गए मोबाइल ऐप का लोकार्पण भी किया है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि प्रदेश में स्व सहायता समूहों द्वारा 127 दीदी कैफे स्वल्पाहार केंद्रों के रूप में सफलतापूर्वक संचालित हो रहे हैं। आने वाले समय में बल्लभ भवन, विंध्याचल, सतपुड़ा आदि स्थानों पर भी दीदी कैफे खोले जाएंगे और प्रदेश के 28 प्लास्टिक संग्रहालय केंद्र खोले जाएंगे, जिनका संचालन स्व सहायता समूह की महिलाओं द्वारा किया जाएगा। प्रदेश में लगभग 9000 किलोमीटर सड़कों के निर्माण में वेस्ट प्लास्टिक का उपयोग किया जाएगा। और मुख्यमंत्री ने राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन में सभी पैंतालीस हजार गाँव में ग्राम संगठन बनाने के निर्देश भी दिए हैं। वर्तमान में प्रदेश में बत्तीस हजार आठ सौ चौहत्तर ग्राम संगठन है। उन्होंने कहा कि हर गांव के इतिहास, गौरव, पहचान, संस्कृति, महापुरुषों आदि को पुनः स्थापित करने के लिए प्रत्येक गांव में हर वर्ष ग्राम स्थापना दिवस मनाया जाएगा। और मुख्यमंत्री ने कहा है कि स्वच्छ भारत मिशन में वर्ष 2024-25 तक प्रदेश के सभी गांव को ओडीएफ प्लस बनाने का लक्ष्य रखा गया है और प्रदेश के ग्यारह सौ चौवन गांव को अभी तक ओडीएफ प्लस बनाया जा चुका है। स्वच्छ भारत योजना के बारे में सुने थे, उसी के तहत, समझ रहे हैं। अगली है 9 जनवरी 2022 को आर्मी रोइंग नोएडा पुणे में संपन्न हुई उनतालीसवीं सीनियर और तेईसवीं open sprint national rowing championship में मध्य प्रदेश राज्य रोइंग अकादमी के खिलाड़ियों ने एक स्वर्ण, चार रजत और दो कांस्य पदक सहित कुल सात पदक जीते हैं। अकादमी के खिलाड़ी खुशप्रीत कौर ने महिला एकल स्पर्धा में स्वर्ण पदक और एक रजत पदक जीता है। इनका नाम क्या है? खुशप्रीत कौर। और रुकमणी डांगी और ज्योति कुशवाहा की जोड़ी ने महिला कॉक्सलेस जोड़ी स्पर्धा में दो रजत पदक अपने नाम किए। पुरुषों की कॉक्सलेस कॉक्सलेस फोर स्पर्धा में अकादमी के खिलाड़ी मेहुल कृष्णानी, अजय सिंह और रोहित सिंधव और सोहे, सोहेल ने रजत पदक अर्जित किया है। और मंगल सिंह तरुण डांगी की जोड़ी ने मेंस डबल स्कल इवेंट में कांस्य पदक जीता है। मंगल सिंह और मोनिका भदौरिया की जोड़ी ने मिक्स्ड डबल्स स्कल इवेंट में कांस्य पदक अर्जित किया है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसमें।
अगली खबर है आपकी 11 जनवरी 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने महिला एवं बाल विकास विभाग के कार्यों की समीक्षा की है और इस दौरान उन्होंने आओ एक आंगनबाड़ी गोद लें का संदेश पूरे प्रदेश में प्रसारित करने के निर्देश दिए। और उन्होंने कहा कि भोपाल में एक आंगनबाड़ी गोद लेंगे वो और आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को अच्छा कार्य करने के लिए प्रेरित करेंगे। इसके साथ ही घोषणा की कि जिन आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की मृत्यु हुई है उनके परिजनों को अनुग्रह राशि भी दी जाएगी। और उन्होंने कहा, कहा है कि बाल विकास और बाल संरक्षण एवं महिला सशक्तिकरण के लिए बेहतर ढंग से कार्य करें और आंगनबाड़ी सेवाएं एवं पोषण अभियान में अच्छा कार्य हो। और याद रहे मध्य प्रदेश में जन्म के समय समय लिंगानुपात नौ सौ छप्पन है, जो भारत के लिंगानुपात नौ सौ उनतीस से अधिक है। लिंगानुपात कहने का मतलब होता है कि कितने लड़कों पर कितनी लड़कियां हैं। मुख्यमंत्री ने कहा है कि लाडली लक्ष्मी छात्रवृत्ति का वितरण कार्यक्रम आयोजित किया जाए और लाडली लक्ष्मी 2.0 पोर्टल का विकास उन्नयन करें और चाइल्ड बजटिंग पर योजना बनाकर गंभीरता से काम करें। और बाल देखरेख बाल देखरेख संस्थाओं में निर्वासित बच्चों पर का परिवारों में पुनर्वास करने की पहल हो और बच्चों को अपने पैरों पर खड़ा करने के लिए पूरी मदद करें और क्षमता के अनुसार बच्चों को आगे बढ़ाएं और पढ़ाई की अच्छी सुविधाएं दी जाएं, ये कहा है। ठीक है, अगली खबर की तरफ चलते हैं। 11 जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मंत्रालय में संस्कृति विभाग की गतिविधियों की समीक्षा के दौरान घोषणा की कि ट्राइबल म्यूजियम को विश्व स्तरीय बनाए जाने का प्रयास किया जाएगा और म्यूजियम में पर्यटक आकर रुकें और देखें, इस तरह की व्यवस्था करें। इसी प्रकार मानव संग्रहालय को पुनर्जीवित करके करने पर्यटन को बढ़ावा देने हेतु वहां की भी पर्यटकों के ठहरने का प्रस्ताव तैयार कर भेजें। और एक बात याद रखिएगा, पर्यटन क्षेत्र हमारी अर्थव्यवस्था में एक बड़ा योगदान देता है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि ओंकारेश्वर में आचार्य शंकराचार्य की प्रतिमा की स्थापना और लेजर शो का कार्य प्रथम चरण में पूरा किया जाएगा और वेदांत पीठ की स्थापना देश और दुनिया में अद्भुत होगी। इंदौर में लाल बाग पैलेस का मूल स्वरूप बरकरार रखते हुए उसे कुशाभाऊ ठाकरे सभागार मिंटो हॉल की तरह विकसित करने के निर्देश भी दिए गए। और मुख्यमंत्री ने शिव की प्रतिमा के अभिप्राय पर केंद्रित पुस्तक महादेव और परमवीर चक्र विजेताओं पर आधारित ब्रोशर की का विमोचन भी किया। और बैठक में बताया गया कि आजादी का अमृत महोत्सव के लिए भारत सरकार की वेबसाइट पर भी समानांतर रूप से मध्य प्रदेश की प्रमुख गतिविधियां उपलब्ध हैं और मध्य प्रदेश की विशेष पिछड़ी जनजाति पर आधारित संग्रहालय के निर्माण का कार्य भी प्रस्तावित प्रस्तावित है। इसमें जनजातीय कार्य विभाग के माध्यम से भारिया जनजाति का छिंदवाड़ा और बैगा की डिंडोरी, सहरिया जनजाति का श्योपुर में संग्रहालय बना बनाए जाना अपेक्षित है। भारिया जनजाति का छिंदवाड़ा, बैगा का डिंडोरी, सहरिया जनजाति का श्योपुर में, ये आप लोगों को याद रखना चाहिए। 11 जनवरी की घटना है। 11 जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश के वरिष्ठ पत्रकार और सामाजिक कार्यकर्ता केशव पांडे को भोपाल के कुक्कुट भवन में आयोजित समारोह में दखल गौरव सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया। मध्य प्रदेश सरकार में गृह मामलों और कानूनी विधायी मामलों, जेलों और संसदीय मामलों के मंत्री नरोत्तम मिश्रा द्वारा पांडे को यह पुरस्कार प्रदान किया गया। केशव पांडे को पत्रकारिता, स्वास्थ्य, खेल और संस्कृति के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए यह पुरस्कार दिया गया। केशव पांडे वर्तमान में स्वास्थ्य, संस्कृति और खेल के क्षेत्र में काम करने वाली गैर सरकारी संगठन सद्भाव स्पोर्ट्स एंड कल्चरल एसोसिएशन के अध्यक्ष भी हैं। ये क्या है? अध्यक्ष भी हैं। ये तेरह जनवरी 2022 की खबर है। अगली, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से राज्य की कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के संक्रमण और उसके प्रबंधन के संबंध में नई समीक्षा भागीदारी की थी। और इसमें आप देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की राज्य से चर्चा के पहली बैठक में केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव ने जानकारी दी कि मध्य प्रदेश के किशोर वर्ग के लिए तीन जनवरी से प्रारंभ वैक्सीनेशन के कार्य में अच्छी प्रगति हुई है। एक बात और आप लोग याद रखिएगा, कोरोना महामारी आई हुई थी तो कोरोना के बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर याद रखिएगा और मध्य प्रदेश की तरफ से जो कदम उठाए गए थे उन्हें भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। बाकी डोज की कितने डोज लगाई गई, क्या है ये सब, ठीक है। चौदह जनवरी 2022 को केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री और मुरैना के सांसद नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि जिले के ऐती गांव की सुरम्य पहाड़ी पर स्थित विश्व प्रसिद्ध शनि देव मंदिर का कायाकल्प किया जाएगा और मंदिर परिसर को बड़े धार्मिक और पर्यटन केंद्र के रूप में विकसित किया जाएगा। ये आप देखते हैं कि उन्हीं के जिले की घटनाएं ऐती गांव के मुरैना। केंद्रीय तोमर ने कहा है कि यह मंदिर धार्मिक और पर्यटन के एक बड़े केंद्र के रूप में राष्ट्रीय स्तर पर स्थापित हो और इसी को दृष्टिगत रखकर मंदिर के विकास की योजना बनाई गई। और शनिदेव मंदिर परिषद को भव्य रूप देने के लिए शनि परिक्रमा मार्ग के साथ शनि सरोवर और शनि कुंड का निर्माण किया जाएगा। मंदिर के विकास को दो हिस्सों में बांटा गया है, एक आंतरिक और दूसरा बाहरी। और आंतरिक विकास पर विकास मंदिर परिषद के भीतर अत्याधुनिक तरीके से कराया जाएगा और इसी तरह बाहरी विकास में परिक्रमा मार्ग का निर्माण किया जाएगा। इसमें बिजली, सड़क कनेक्टिविटी के अलावा परिक्रमा मार्ग में जन सुविधाएं, दुकानें और खानपान की सुविधा मुहैया कराई जाएगी और जिससे यहाँ आने वाले श्रद्धालुओं और पर्यटकों को किसी तरह की परेशानी न आए। वर्तमान में शनि मंदिर के दो परिक्रमा मार्ग हैं, एक छह किलोमीटर दायरे में जबकि दूसरा परिक्रमा मार्ग इक्कीस सौ किलोमीटर, कितना 21 किलोमीटर लंबा, लगभग 21 किलोमीटर लंबे परिक्रमा मार्ग में अन्य मंदिर भी है, उनका भी जीर्णोद्धार किया जाएगा। परिक्रमा मार्ग के दोनों ओर पौधारोपण के कार्य को भी जीर्णोद्धार में शामिल, योजना में शामिल किया गया। तो याद रहे, इस शनि मंदिर की गिनती देश के प्राचीन शनि मंदिर में होती है। और यही नहीं, इस मंदिर का धार्मिक महत्व भी है, लेकिन बुनियादी सुविधाओं की कमी के कारण यहाँ आने वाले श्रद्धालुओं को तमाम परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है, तो ये भी याद रखिएगा। 16 जनवरी 2022 की घटना है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल के नेशनल अस्पताल में विश्व की आधुनिक और मध्य भारत की पहली आधुनिक कैथ लैब का उद्घाटन किया है। कहाँ? भोपाल में।
ये मुख्यमंत्री ने नेशनल अस्पताल में हृदय रोगियों के लिए यह कैथ लैब शुरू की है, जिसमें रोगी का एकदम सही उपचार हो सकेगा। नेशनल अस्पताल इस नई कैथ लैब के मार्फत मध्य भारत में अपनी सेवा भाव से नई पहचान स्थापित करेगा। उन्होंने कहा कि प्राइवेट अस्पतालों को सेवाभावी बनना चाहिए और व्यावसायिक मानसिकता से बचना चाहिए। समर्पण भाव से की गई रोगियों की सेवा से बड़ा कोई महान प्रतिफल हो ही नहीं सकता है। मुख्यमंत्री ने प्रदेश के दूरस्थ क्षेत्रों तक आधुनिक स्वास्थ्य सुविधाओं के प्रसार के लिए बड़े चिकित्सा स्थानों को आगे आने का आह्वान करते हुए कहा कि राज्य सरकार प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप के पीपीपी के माध्यम से स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए सुनियोजित पॉलिसी लाने पर विचार भी कर रही है। चलिए, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। ये आप देखें सत्रह जनवरी 2022 की है कि निजी aero sport and adventures company के सीईओ मनीष सैनी ने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को प्रदेश के दो राष्ट्रीय उद्यानों कान्हा और बांधवगढ़ में एयर सफारी प्रारंभ करने के संबंध में जानकारी दी है और साथ ही मुख्यमंत्री को एयर सफारी सेवा के शुभारंभ के लिए आमंत्रण भी किया। अब एयर सफारी कर सकेंगे आप लोग। सोनी ने बताया पहली बार एयर सफारी की योजना क्रियान्वित होगी। इसके लिए दो से चौदह सीटर के एयरक्राफ्ट उपयोग में लिए जाएंगे और जिनका निर्माण भी मध्य प्रदेश में हो इसके प्रयास भी किए जाएंगे। और विमानन विभाग के सहयोग से आगामी दो माह में इसकी शुरुआत की जाए योजना है और साथ ही प्रथम स्पोर्ट्स एयरक्राफ्ट एयर शो पर भी विचार किया जा रहा है। और मुख्यमंत्री ने इस पहल की प्रशंसा करते हुए आशा व्यक्त की कि कोविड की लहर थमते ही पर्यटन की गतिविधियों का विस्तार होगा, तब बांधवगढ़ नेशनल पार्क और कान्हा नेशनल पार्क के भ्रमण के लिए आने वाले पर्यटक हवाई पर्यटन का आनंद भी ले सकेंगे। आप भी जा सकते हैं। सत्रह जनवरी 2022 की घटना है। मध्य प्रदेश के ऊर्जा मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर ने बताया कि जबल जबलपुर क्षेत्र में औद्योगिक गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी ने बरगी क्षेत्र के चंदेरी ग्राम में एक सौ बत्तीस केवी के नए उच्च दाब सब स्टेशन को ऊर्जाकृत किया है बरगी क्षेत्र में। और इस सब स्टेशन के बाद प्रारंभ हो जाने से जबलपुर के उमरिया डोंगरिया औद्योगिक क्षेत्र को काफी फायदा मिलेगा। साथ ही उमरिया डोंगरिया में, में फेस एक, फेस दो, फेस तीन के प्रस्तावित उद्योगों के लिए विद्युत की सहज उपलब्धता भी रहेगी। अब उमरिया डोंगरिया के साथ ही मानेगांव के केसर बरगी और चरगांव के क्षेत्र घरेलू और किसी उपभोक्ताओं को उचित वोल्टेज में गुणवत्तापूर्ण बिजली भी मिलेगी। और आप पहले इस औद्योगिक क्षेत्र सहित बरगी और चरगवा गनवा के क्षेत्र में मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी के दो फीडर से विद्युत आपूर्ति की जाती थी। अब बरगी सब स्टेशन के प्रारंभ हो जाने से छह फीडर से बिजली मिलेगी। और कंपनी के उमरिया डोंगरिया क्षेत्र में अब दो अति उच्च दाब सब स्टेशन से विद्युत सप्लाई का दोहरा विकल्प उपलब्ध रहेगा, एक दो सौ बीस के बी जबलपुर से, दूसरा सीधी बरगी पावर हाउस से। बरगी चंदेरी में सब स्टेशन बनने से तैंतीस के बी लाइनों की भी लंबाई कम हो गई, जो पहले 40 किलोमीटर थी अब वो घटकर 12 किलोमीटर हो जाएगी। इससे उपभोक्ताओं को कम वोल्टेज पर सप्लाई की समस्याओं से छुटकारा तो मिलेगा और साथ ही घने जंगल नर्मदा क्रॉसिंग के कारण विद्युत सुधार कार्य में भी आसानी होगी। उमरिया डोंगरिया में तैंतीस के वी के दो और ग्यारह केवी के छह और निम्न दाब के साठ उपभोक्ताओं के औद्योगिक कनेक्शन है। इन्हें प्रत्यक्ष रूप से फायदा तो मिलेगा, इसके अलावा तकरीबन एक सौ सैंतालीस गांव के करीब पच्चीस हजार छह सौ पचास उपभोक्ता भी लाभान्वित होंगे। एक सौ बत्तीस केवी के बरगी चंदेरी के ऊर्जीकृत होने से जबलपुर जिले की पारेषण क्षमता में वृद्धि हुई और जबलपुर जिले में अब दो सौ बीस केवी के चार और एक सौ बत्तीस केवी के नौ सब स्टेशन हो, हो गए हैं। और मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी का यह प्रदेश में चार सौ चारवां अति उच्च दाब केंद्र प्रदेश में इस समय ट्रांसमिशन कंपनी के चार सौ केवी के चौदह सब स्टेशन और दो सौ बीस केवी के चौरासी सब स्टेशन हैं और एक सौ बत्तीस केवी के तीन सौ छह सब स्टेशन भी क्रियाशील हैं यहाँ। अगली खबर है अठारह जनवरी दो हज़ार बाईस को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में घरेलू हिंसा पीड़ित बालिकाओं और महिलाओं के लिए सहायता योजना को मंजूरी दी गई है। क्या कहा गया? इस योजना ने घरेलू हिंसा से पीड़ित पीड़िता को शरीर के किसी भी अंग में चालीस प्रतिशत से कम विकलांग दिव्यांगता होने पर दो लाख रुपए, चालीस प्रतिशत से अधिक क्षति होने के कारण हुई दिव्यांगता पर चार लाख रुपए की सहायता देने का प्रावधान किया है। और साथ ही न्यायालय आदि गंतव्य स्थल जिसमें न्यायालय में प्रकरण के विचाराधीन रहने की अवधि भी शामिल है, आवागमन के लिए परिवहन के वास्तविक व्यय की व्यवस्था का भी प्रावधान किया है जो महिलाओं पर अत्याचार होता है। मंत्रिपरिषद ने गैस पीड़ित और उनके बच्चों के इलाज की व्यवस्था और आयुष्मान निरामय मध्य प्रदेश योजना में आयुष्मान कार्ड बढ़ाकर प्रति परिवार प्रति वर्ष पाँच लाख रुपए तक और एन एच पी एस योजना से में चिन्हित चिकित्सालयों में पैकेज राशि की दरों के अनुरूप किए जाने का निर्णय लिया है। उपरोक्त अनुसार इन्हें पात्र माने जाने के लिए भारत शासन को भी लिया जाएगा। अब जब तक भारत शासन ने स्वीकृति प्राप्त नहीं होती है तब तक आयुष्मान निराम, निरामय एवं मध्य प्रदेश योजना में इस हितग्राहियों पर होने वाले व्यय की शत प्रतिशत प्रतिपूर्ति राज्य शासन के लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा की जाएगी। आयुष्मान निरामय निरामयम मध्य प्रदेश योजना की सीमा के बाहर होने वाले व्यय की प्रतिपूर्ति भोपाल गैस त्रासदी राहत और पुनर्वास विभाग द्वारा की जाएगी। इसके लिए संचालक भोपाल गैस राहत पुनर्वास भोपाल को अधिकृत किया गया है। भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी, कौन सी गैस थी, आप लोग बताइएगा इसमें, इससे क्वेश्चंस पूछ लेता है। अठारह जनवरी दो हज़ार बाईस को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में नगरीय क्षेत्रों की शासकीय भूमि में धारकों के धारणा अधिकार में संशोधन करके करने सहित कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। और मंत्रिपरिषद ने नगरीय क्षेत्रों की शासकीय भूमि में धारकों के धारणाधिकार के संबंध में चौबीस सितंबर दो हज़ार बीस को जारी परिपत्र में संशोधन किए जाने का निर्णय लिया है। और संशोधन अनुसार यदि एक भूखंड का मिश्रित उपयोग आवासीय और व्यावसायिक वाणिज्यिक है तो ऐसे भूखंड के लिए आवासीय उपयोग के अंश भाग का प्रीमियम एवं वार्षिक भूभाग भाटक की गणना आवासीय प्रयोजन के अनुसार की जाएगी। और इस भूखंड पर व्यवसायिक और वाणिज्यिक अंश भाग के लिए आवासीय प्रयोजन हेतु निर्धारित दर का एक सौ बीस प्रतिशत प्रीमियम और आवासीय प्रयोजन अनुसार वार्षिक भू भाटक का निर्धारण किया जाएगा। और साथ ही जहां एक परिवार द्वारा दो अलग अलग भूखंडों में से एक का आवासीय और दूसरा का व्यवसायिक प्रयोजन में उपयोग किया जाना है, ऐसे प्रकरणों में दो पृथक पृथक पट्टे प्रदान किए जाएंगे। ऐसे प्रकरणों में परिवार को परिपत्र के अंतर्गत एक बार लाभ दिया जाना ही माना जाएगा।
और मंत्रिपरिषद ने मध्य प्रदेश राज्य सामान्य वर्ग कल्याण आयोग के विषय विसारात अन्य प्रावधान भी किए। इनमें आयोग द्वारा प्रदेश में सामान्य वर्ग के व्यक्तियों के कल्याण के लिए हितग्राहियों के चिन्हांकन, सामान्य वर्ग के समग्र कल्याण संबंधी बिंदुओं पर विचार करना, प्रदेश में सामान्य वर्ग के लोगों के कल्याण की दिशा में राज्य शासन को नई कार्य योजना बनाने, पुराने कार्यक्रम में आवश्यक परिवर्तन करने और अनुषांगिक विषयों पर सुझाव देना शामिल है। और मंत्रिपरिषद द्वारा विभिन्न वर्गों के उम्मीदवारों के प्रोफेशनल एग्जामिनेशन एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा आयोजित परीक्षा में प्राप्त प्राप्तांकों में पाँच प्रतिशत अतिरिक्त अंक दिए जाने और इन वर्गों के उम्मीदवारों द्वारा की गई सेवा के मद्देनजर अधिकतम आयु सीमा पचपन वर्ष निर्धारित किए जाने का निर्णय लिया है। और विभिन्न वर्गों के उम्मीदवारों में भूतपूर्व सैनिक, अतिशेष कर्मचारी, भारत पाक संघर्ष में दिव्यांग और मृत सैनिक आदि के शामिल हैं। और मंत्रिपरिषद ने कोविड नाइन्टीन महामारी की संभवतः बीमारी, संभावित तीसरी लहर में जंबो ऑक्सीजन सिलेंडर की आवश्यकता को देखते हुए स्थानीय स्तर पर उत्पाद की निर्माण क्षमता विकसित किए जाने की दृष्टिगत मेसर्स सबा सिलेंडर प्राइवेट लिमिटेड उज्जैन को सात cubic metre type type gas cylinder निर्माण हेतु औद्योगिक क्षेत्र मक्सी रोड उज्जैन में स्थित उपलब्ध भूखंड में पचास हजार वर्ग फीट भूमि सीधे आवंटित किए जाने का निर्णय भी लिया है। और मंत्रिपरिषद ने मध्य प्रदेश लोक परिसंपत्ति प्रबंधन विभाग में एसपी एसपीवी यानी कि special purpose vehicle MP state asset management company के गठन के निर्णय का अनुमोदन भी किया है। और मंत्रिपरिषद ने विमुक्त घुमक्कड़ अर्ध घुमक्कड़ जनजाति कल्याण विभाग का नाम बदलकर घुमंतु अर्ध घुमंतु जनजाति विभाग करने का निर्णय लिया है, ये भी याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। अठारह जनवरी 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में राज्य मंत्रिपरिषद ने समग्र आबकारी नीति 2022-23 और हेरिटेज मदिरा नीति 2022 को अनुमोदन दिया है और इससे गैर कानूनी एवं अमानक शराब निर्माण, परिवहन, भंडारण, विक्रय पर प्रभावी नियंत्रण भी हो सकेगा। और नई आबकारी व्यवस्था के तहत निम्नलिखित उपबंध किए गए। मदिरा की फुटकर विक्रय दरों में लगभग बीस प्रतिशत की कमी लाकर व्यवहारिक स्तर पर लाया जा सकेगा। सभी जिलों की देसी विदेशी मदिरा दुकानों का निष्पादन छोटे एकल समूह के अनुरूप किया जा सकता है। समस्त मदिरा दुकानें कंपोजिट शॉप होंगी जिसमें अवैध मदिरा विक्रय की स्थितियां नहीं बनेंगी। कलेक्टर और जिलों के विधायकगण की उच्च स्तरीय जिला समिति को उनके जिलों की स्थानीय आवश्यकताओं के अनुरूप मदिरा दुकानों के अनुरूप भौगोलिक दृष्टि से स्थान परिवर्तन का अधिकार होगा। और प्रदेश के किसानों द्वारा उत्पादित अंगूर का उपयोग कर प्रदेश में बनी वाइन पर ड्यूटी नहीं होगी। देसी मदिरा प्रदाय व्यवस्था में प्रत्येक प्रदेश के आवश्यकों के मध्य जिलेवार निविदा बुलाई जा सकेगी। इस साल टेटा पैकिंग की दर भी बुलाई जा सकेगी। राजस्व की क्षति रोकने के लिए ई आबकारी व्यवस्था लागू होगी। इसमें मदिरा का track and trace, QR code scanning, वैधता का परीक्षण आसान होगा। और हेरिटेज मदिरा नीति के तहत निम्नलिखित उपबंध किए गए हैं। महुआ फूल से बनी मदिरा की पायलट परियोजना की अनुमति दी गई है और इसके बाद इसे मंत्रिमंडल की उपसमिति के सामने प्रस्तुत किया जाएगा। दो हज़ार बाईस-तेईस में नए बार लाइसेंस को स्वीकृति शासन द्वारा निर्धारित मानदंडों के अनुरूप कलेक्टर स्तर से की जाएगी। पर्यटन की दृष्टि से महत्वपूर्ण स्थलों पर इको टूरिज्म बोर्ड द्वारा संचालित इकाइयों, पर्यटन विकास निगम की अस्थायी स्वरूप की इकाइयों को रियायतें रियायती दरों, सरल प्रक्रियाओं और मापदंडों के आधार पर बार लाइसेंस दिए जा सकेंगे। सभी एयरपोर्ट पर विदेशी मुद्रा विक्रय काउंटर खोला जा सकेगा। इंदौर, भोपाल, जबलपुर, ग्वालियर में चयनित सुपर मार्केट में फिक्स लाइसेंस फीस पर वाइन विक्रय के काउंटर संचालित करने के लिए लाइसेंस जारी किए जा सकेंगे। इंदौर, भोपाल में माइक्रो बेवरेज खोलने की अनुमति दी जाएगी, लेकिन पर्यावरण पर्यावरण विद्युत विभाग और नगर निगम का अनापत्ति प्रमाण पत्र जरूरी होगा। मदिरा आयात की प्रक्रिया को सरल बनाया जाएगा। होम बार लाइसेंस दिया जा सकेगा, जिसके तहत पचास हजार रुपये वार्षिक लाइसेंस फीस होगी। इसकी पात्रता उन्हीं को होगी जिनकी सकल व्यक्तिगत आय न्यूनतम एक करोड़ रुपये हो। अगली खबर की तरफ चलते हैं। 20 जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश के जेल एवं गृह मंत्री मिश्रा डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि पुलिस विभाग की तरह ही जेल विभाग में भी पात्रता और वरिष्ठता के आधार पर उच्चतम उच्चतर रिक्त पद पर कार्यवाहक के रूप में पद स्थापना की जाएगी। इस संबंध में मध्य प्रदेश के राजपत्र में अधिसूचना का प्रकाशन कर दिया गया और कार्यवाहक अधिकारी उच्चतर पद का प्रभार मिलने पर यूनिफॉर्म धारण कर अधिकारों का उपयोग कर सकेंगे, किंतु उन्हें वेतन भत्ते मूल पद के ही प्राप्त होंगे। जेल विभाग में प्रहरी को प्रभारी मुख्य प्रहरी, मुख्य प्रहरी को प्रभारी प्रमुख मुख्य प्रहरी, प्रमुख मुख्य प्रहरी को प्रभारी सहायक अधीक्षक जेल, सहायक अधीक्षक जेल को प्रभारी उप अधीक्षक जेल और उप अधीक्षक जेल को प्रभारी अधीक्षक जेलों जिला जेल के रूप में पदस्थ करने संबंधी आदेश जारी किए जाएंगे। और इसमें राजपत्रित अधिकारियों के आदेश राज्य शासन स्तर पर और राजपत्रित अधिकारियों और कर्मचारियों के आदेश महानिदेशक जेल के स्तर पर से जारी होंगे। और अपर मुख्य सचिव के गृह डॉक्टर राजेश रजौरा ने जानकारी दी कि जेल कारागार अधिनियम में संशोधन किया गया और संशोधन अनुसार जेल कारागार अधिनियम अठारह सौ चौरानवे की धारा नौ की अठारह सौ चौरानवे का नौ की धारा उनसठ द्वारा प्रदत्त शक्तियों को प्रयोग में लाते हुए राज्य सरकार द्वारा मध्य प्रदेश के जेल नियम उन्नीस सौ अड़सठ में संशोधन कर नियम सत्तर के पश्चात सत्तर का उच्चतर पद श्रेणी पर स्थापन रूप से कार्य करने हेतु नियुक्ति संबंधी संशोधन स्थापित किया गया है। और इसके अनुसार उच्चतर पद पर प्रभारी के रूप में कार्य करने वाले शासकीय सेवक वरिष्ठता पर या ऐसे उच्चतर पद श्रेणी के वेतन पर कोई दावा नहीं कर सकेगा, पदेन शक्तियों का उपयोग और प्रयोग पदानुसार वर्दी धारण कर सकेगा। तो ये भी याद रखिएगा। अगली खबर है, 20 जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश के वार्षिक पर्यटन कार्यक्रम जल महोत्सव को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्पेन के मैड्रिड में भारत के अद्वितीय जल और साहसिक कार्निवल के रूप में सम्मानित किया गया है। फितूर द्वारा एरे लीवर पत्रिका के साथ आयोजित सक्रिय पर्यटन प्रतियोगिता के छब्बीस संस्करण में यह पुरस्कार मिला है। और इस प्रतियोगिता का आयोजन पर्यटन उद्योग में विकास और विपणन को बढ़ावा देने के लिए किया गया था। और यह साहसिक पर्यटन, संस्कृति, प्रकृति, खाद्य और पेयजल पदार्थ, प्रौद्योगिकी विकास, पर्यावरण में उत्पादों को बढ़ावा देने पर केंद्रित है। प्रमुख सचिव पर्यटन और मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड के प्रबंध निदेशक शिव शेखर शुक्ला ने कहा कि प्रतियोगिता में प्रदर्शित सौ उत्पादों में से मध्य प्रदेश पर्यटन के वार्षिक प्रचार कार्यक्रम जल महोत्सव को भारत के अद्वितीय जल और साहसिक कार्निवल के रूप में सम्मानित किया गया है।
और जल महोत्सव खेल और प्रकृति के प्रति उत्साही लोगों को आनंद रोमांच की अनुभूति के लिए साहसिक गतिविधियों के अवसर प्रदान करता है। जल महोत्सव में साहसिक खेलों को ध्यान में रखते हुए अन्य उत्साहवर्धक गतिविधियों जैसे hot air ballooning, cycling, cruise boating, water parasailing, paramotoring, island camping, star gazing, bird watching आदि का भी आयोजन किया जाता है। और याद रहे, जल महोत्सव को 2017 में भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय द्वारा सबसे अनोखे अद्वितीय नव, नवीन पर्यटन उत्पाद के रूप में राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है इसे, तो ये भी याद रखिएगा। चलिए तो अगली खबर है 21 जनवरी 2022 को राज्य शासन द्वारा पशुपालन एवं डेयरी मंत्री प्रेम सिंह पटेल की अध्यक्षता में राज्य पशु कल्याण सलाहकार मंडल का गठन किया गया है। और इसमें आप देखेंगे, क्या देखेंगे, केंद्र शासक के शासन के दिशा निर्देशानुसार गठित मंडल में अध्यक्ष कार्य परिषद मध्य प्रदेश गौपालन एवं पशु धन संवर्धन बोर्ड उपाध्यक्ष और अपर मुख्य सचिव पशुपालन सदस्य होंगे। अन्य सदस्यों में विधायक, अशासकीय प्रतिनिधि और पशु कल्याण से जुड़ी संस्थाएं भी इसमें शामिल होंगी। और पशु समिति पशुओं के प्रति क्रूरता एवं बर्ताव के निवारण, पशुओं के परिवहन में उपभोग उपयोग, पशुओं के लिए शेड, पानी, चिकित्सा सहायता आदि के संबंध में राज्य सरकार को समय समय पर सुझाव देगी। और विधायकों में सुमित्रा देवी कास्डेकर और राम दंग दनगोरे, गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव और वन शिक्षा पंचायत एवं ग्रामीण विकास और नगरीय प्रशासन एवं विकास विभाग के प्रमुख सचिव, पीसीसीएफ वाइल्ड लाइफ संचालक पशुपालन एवं डेयरी विभाग, प्रबंध संचालक पशुधन एवं कुक्कुट विकास निगम और भारतीय वन्य जीव कल्याण बोर्ड के प्रतिनिधियों को प्रतिनिधि को सदस्य नामांकित नामांकित किया गया है। इसमें अशासकीय सदस्यों में कैलाश ललवानी, गोपाल गौशाला, नलखेड़ा जिला आगरा मालवा से, वेदपाल झा, केदारनाथ गौशाला एवं जैव कृषि अनुसंधान केंद्र केदारपुर जिला ग्वालियर से, प्रमोद नेमा भोपाल से, जितेंद्र नरोलिया इंदौर और शंकर लाल पाटीदार कामधेनु सेवा संस्थान इमलिया जिला रायसेन से इसमें शामिल किए गए हैं। और पशु कल्याण से जुड़ी संस्थाओं में गौ सेवा आश्रम देवी देवरी जिला Morena, animal cure and care Gwalior, Shri Goswami Ramanand Gaushala Guna और श्री कृष्ण गौशाला सेवा आश्रम कुसमानिया जिला Dewas, animal and environment care organisation Bhopal, Kamdhenu Gaushala Bhopal, Shri Krishna Gaushala एवं गौ संवर्धन समिति सिनोज, त्रिवेणी गौशाला बैतूल, श्री दयोदर पशु संरक्षण समिति हरदा और Jan Jagran educational and health welfare society Makronia जिला सागर भी बोर्ड के सदस्य हैं। और इस सलाहकार मंडल के प्रमुख काम क्या होंगे? ये आप देखिए, पशुओं को के प्रति क्रूरता का निवारण अधिनियम 1960 के उपबंधों का पर्यवेक्षण एवं प्रशासन को सलाह देगा। पशुओं के प्रति क्रूरता या बर्ताव के संबंध में सलाह शासन को सलाह देगा। पशुओं के परिवहन में उपयोग होने वाली यानों की संरचना में सुधार हेतु शासन प्रशासन या यान स्वामी को सुझाव देना। पशुओं के लिए शेड, पानी, चिकित्सा सहायता हेतु निर्णय लेना। पशु वध गृह की संरचना रखरखाव के संबंध में शासन और स्थानीय प्राधिकरण को आवश्यक सुझाव देना इसका काम रहेगा। आवारा व पशुओं को पकड़ते समय या, उन्हें यातना और दर्द से निजात दिलाने के लिए आवश्यक कदम उठाना, असहाय वृद्ध पशुओं और वन्य प्राणियों की सुरक्षा करने वाली संस्थाओं को पिंजरा, बल्लियां, आश्रय स्थल के निर्माण आदि के लिए आवश्यक अनुदान उपलब्ध कराना, पशु क्रूरता निवारण के क्षेत्र में कार्यरत संस्थाओं को आवश्यक सहयोग देना, पशुओं को सामान्यता दी जाने वाली अनावश्यक यातनाओं के विरुद्ध लोगों को जागरूक करना, पशुओं के स्वास्थ्य संरक्षण के संबंध में राज्य शासन को सुझाव देना शामिल है इसमें। तो इसके बारे में याद रखिएगा। अगली खबर है 23 जनवरी 2022 को सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के अवसर पर जवाहरलाल जबलपुर स्थित जबलपुर स्थित नेताजी सुभाष चंद्र बोस सेंट्रल जेल में सुभाष बाड़ और विकसित किए गए संग्रहालय को आम जनता के लिए खोल दिया गया। आम लोग यहाँ जा सकते हैं। और जिस तरह अंडमान निकोबार स्थित सेलुलर जेल को वीर सावरकर मेमोरियल के रूप में विकसित किया गया है, उसी तरह से जबलपुर के नेता जबलपुर के नेताजी सुभाष चंद्र बोस सेंट्रल जेल को विकसित किया गया है। और इसमें इनमें आप देखें प्रमुख रूप से नेताजी सुभाष चंद्र बोस की उपयोग की गई वस्तुएं, जैसे उनके वस्त्र हो गए, उन्हें पहनाए पहनाई गई बेड़ियां हो गई, उनके हस्तक्षेप पत्र और उनकी जेल यात्रा से संबंधित अभिलेख को संकलित कर एक संग्रहालय का स्वरूप दिया गया है। और इस संग्रहालय से नागरिकों को राष्ट्रभक्ति और देश प्रेम की प्रेरणा मिली है। संग्रहालय और नेताजी के कारावास वाले कक्ष के दर्शन के लिए नागरिक को कोई शुल्क यानी कि कोई चार्ज नहीं देना होगा। मध्य प्रदेश सरकार की पहल से यह प्रदेश का प्रथम और देश का द्वितीय नेताजी सुभाष चंद्र बोस संग्रहालय होगा। नई दिल्ली में 2019 में से नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जी की स्मृति में एक संग्रहालय स्थापित है। और याद रहे कि मुख्यमंत्री चौहान ने 2007 में जबलपुर जेल का नाम सुभाष चंद्र नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम पर रखा था और इसके साथ ही यह स्मारक के निर्माण और विकास की पहल भी प्रारंभ हुई थी। 23 जनवरी को ही मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल स्थित प्रभात चौराहे के नाम के पास सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति का अनावरण, आजाद हिंद फौज थीम पार्क का पूजन, भूमि पूजन और शिलान्यास और नवनिर्मित रेलवे ओवरब्रिज फ्लाईओवर का लोकार्पण भी किया था। लोक निर्माण मंत्री गोपाल भार्गव ने बताया कि प्रदेश में 105 आरओबी बनाए जा रहे हैं और भारत सरकार से आरओबी निर्माण के लिए राशि मंजूर हुई है। एडीबी की सहायता से प्रदेश में 260 बड़े पुल भी बनाए जा रहे हैं। अगला, अगली खबर है 24 जनवरी 2022 को संस्कृति विभाग की संस्कृति परिषद के अंतर्गत साहित्य अकादमी द्वारा प्रदेश की छह बोलियों के कैलेंडर वर्ष 2018-19 के साहित्यिक कीर्ति पुरस्कारों की घोषणा की गई है। और साहित्य अकादमी के निदेशक डॉक्टर विकास दवे ने बताया कि यह पुरस्कार मालवी, निवाड़ी, बघेली, बुंदेली, भीली, गोंडी बोली में रचित रचनाओं के लिए दिया गया। मालवी, निवाड़ी, बघेली, बुंदेली, भीली और गोंडी में। भीली और गोंडी बोली के पुरस्कार के लिए कोई भी कृति प्रविष्टि के रूप में प्राप्त नहीं होने से शेष बची चार बोलियों में यह पुरस्कार प्रदान किए गए हैं। इसमें साहित्यिक कीर्ति पुरस्कार में सम्मान स्वरूप इक्यावन हजार रुपये की राशि दी जाती है। और साहित्यिक कीर्ति पुरस्कारों में वर्ष 2018 के लिए मालवी में संत पीपा स्मृति पुरस्कार इंदौर की हेमलता शर्मा को को कृति उनकी है मालवी डबल्लो के लिए। निवाड़ी में संत सिंगाजी स्मृति पुरस्कार बड़वानी के प्रमोद त्रिवेदी पुष्प को तमक कई कर्नुज के लिए और बघेली में विश्वनाथ सिंह जूदेव स्मृति पुरस्कार सतना के अनूप आशीष को बानी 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 आदिम के लिए और बुंदेली में छतपाल छत्रसाल स्मृति पुरस्कार टीकमगढ़ के दीनदयाल तिवारी को उनकी कृति बेताल की चौकड़िया के लिए दिया गया है। और इसी तरह आप देखेंगे वो 2019 के लिए मा, मालवी में संत पीपा स्मृति पुरस्कार उज्जैन के सतीश दवे को उनकी कृति है बात को बतंगड़ के लिए। और निवाड़ी में संत सिंगाजी स्मृति पुरस्कार खरगोन के जगदीश जोशीला को निवाड़ी धंधौरिया के लिए और बघेली में विश्वनाथ सिंह जूदेव स्मृति पुरस्कार सीधी की डॉक्टर अंजनी सिंह सौरभ को कृति ठटरा माँ सौसी के लिए और बुंदेली में छतवाल स्मृति पुरस्कार दतिया के डॉक्टर राज गोस्वामी को उनकी रचना मो ढाके करिया में के लिए दिया गया है। बुंदेलखंडी भाषाएं हैं तो ये भी याद रखिएगा ये पुरस्कार, इन पुरस्कारों से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगली खबर है 24 जनवरी 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बताया कि सुकन्या समृद्धि योजना में मध्य प्रदेश पूरे देश में प्रथम स्थान है और प्रदेश ने इस योजना में अब तक करीब 23 लाख खाते खुलवाने की उपलब्धि अर्जित की है और जिसमें कुल चार हजार दो सौ अड़तीस रुपये से अधिक की राशि संग्रहण हुआ है इसमें। और मध्य प्रदेश में डाक विभाग के सहयोग से वर्तमान में वित्त वर्ष में पांच लाख अड़सठ हजार से ज्यादा सुकन्या समृद्धि खाते खोले गए। योजना ने प्रदेश की बेटियों के सशक्तिकरण को नई दिशा दी है। अभिभावकों और बेटियों ने इस योजना को भरपूर समर्थन दिया है। बैंकों का भी सराहनीय योगदान सहयोग रहा है इसमें। और मुख्यमंत्री ने सुकन्या समृद्धि योजना के सफलतम सात वर्ष पूरे हो गए हैं और उन्होंने प्रदेश के सभी जिला कलेक्टर्स को अन्य पात्र बालिकाओं को इस योजना से जोड़ने का निर्देश भी दिया है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि मध्य प्रदेश में गांव के आखिरी व्यक्ति तक बैंकिंग सुविधा सुविधाओं उन्हें आर्थिक रूप से समृद्ध स्वावलंबी बनाने के लिए डाक विभाग बचत खाता खुशहाली का अभियान प्रारंभ कर रहा है। यह एक अच्छी पहल है जिसमें सभी जिले वित्तीय समावेशन को नई दिशा दे सकते हैं। बालिकाओं के सुकन्या खातों के साथ बालकों के लिए पीपीएफ खाते भी खोलने का कार्य किया जा रहा है। इस कार्य से ग्रामीण क्षेत्रों में परिवारों को आर्थिक रूप से सुदृढ़ स्वावलंबी बनाने में मदद भी मिलेगी। इससे क्या होगी, मदद भी मिलेगी। अगली खबर है आपकी 24 जनवरी 2022 को राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आजादी का अमृत महोत्सव के हिस्से के रूप में एक वर्चुअल समारोह में देश के इकसठ बच्चों को वर्ष 2021-22 के लिए प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कारों से सम्मानित किया, जिसमें मध्य प्रदेश के तीन बच्चे शामिल हैं। इस वर्ष के इस पुरस्कार में विजेताओं में 21 राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों के 15 लड़के और 21 15 लड़के और 14 लड़कियां हैं, टोटल उनतीस हैं। ये बच्चे देश के सभी क्षेत्र से नवाचार में सात, सामाजिक सेवा में चार, शैक्षिक में एक, खेल में आठ, कला और संस्कृति में छह, वीरता में तीन श्रेणियों में अपने असाधारण उपलब्धियों के लिए चुने गए हैं। और इसी प्रकार वर्ष 2021 के लिए पुरस्कार विजेताओं में 21 राज्य केंद्र शासित प्रदेशों के 32 बच्चे नवाचार, नौ, इसमें बत्तीस बच्चे, इसमें बच्चे नवाचार में नौ, कला और संस्कृति में आप देखेंगे सात, खेल और सात, शैक्षणिक में पांच, वीरता में तीन, सामाजिक सेवा में एक श्रेणियों में चुने गए हैं।
पीएमआरबीपी पुरस्कार विजेता हर साल गणतंत्र दिवस परेड में भाग लेते हैं और प्रत्येक पुरस्कार विजेता को एक पदक, एक लाख रुपए का नगद पुरस्कार, एक प्रमाण पत्र भी दिया जाता है। मध्य प्रदेश के अभि शर्मा को शैक्षणिक श्रेणी में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। वहीं 2021 के प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से पलक शर्मा खेल के लिए और अनुज जैन शैक्षिक को शामिल किया गया है। ठीक है, और पीएमआरबीपी 2021 और 22 के पुरस्कार विजेता अपनी अपने, अपने माता पिता और अपने अपने जिले के जिला मजिस्ट्रेट के साथ संबंधित जिला मुख्यालय से इस कार्यक्रम में शामिल हुए। प्रधानमंत्री ने समारोह के दौरान राष्ट्रीय ब्लॉकचेन परियोजना के तहत आईआईटी कानपुर द्वारा विकसित ब्लॉकचेन संचालित तकनीक का उपयोग करके पीएमआरबीपी 2021-2022 के इकसठ विजेताओं को डिजिटल प्रमाण पत्र भी दिए हैं। ठीक है, अगली खबर आप देखेंगे है कहाँ की, ये 26 जनवरी 2022 को गणतंत्र दिवस के अवसर पर आयोजित जिला स्तरीय समारोह में किसान कल्याण और कृषि विकास की झांकियों 25 जिलों में पुरस्कृत हुई हैं। छह जिलों में कृषि विभाग की झांकियों को प्रथम पुरस्कार, नौ नौ जिलों में आप देखिए द्वितीय पुरस्कार, तृतीय पुरस्कार और एक जिले में संतावना पुरस्कार प्राप्त हुआ है। इसमें आप देखेंगे तो प्रदेश के किसान कल्याण और कृषि विकास मंत्री कमल पटेल ने कहा कि जिला प्रशासन द्वारा गणतंत्र दिवस के अवसर पर जिलों में निकाली गई झांकियों में कृषि विभाग और होशंगाबाद को कृषि विभाग होशंगाबाद को आत्मनिर्भर भारत में कृषि का योगदान, छिंदवाड़ा को आत्मनिर्भर भारत अभियान, झाबुआ को प्राकृतिक खेती और अग्रसर मध्य प्रदेश, सीहोर को जन भागीदारी और विदिशा और हरदा को प्राकृतिक खेती की थीम पर प्रथम पुरस्कार दिया गया है। फिर आप देखें प्रदेश के नौ जिलों में कृषि विभाग की झांकियों को जिला प्रशासन द्वारा द्वितीय पुरस्कार दिया गया। मुरैना को उन्नत खेती, खेती खुशहाल किसान, खरगोन, राजगढ़, शिवपुर, नीमच, शिवपुरी, धार, देवास और उमरिया को प्राकृतिक खेती की थीम पर पुरस्कार दिया गया है। प्रदेश में कृषि विभाग की झांकियों को नौ जिलों में जिला प्रशासन द्वारा तृतीय पुरस्कार दिया गया। इसमें अनूपपुर को प्राकृतिक खेती एवं आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश, सिवनी को जीरा संकर चावल और प्राकृतिक खेती, टीकमगढ़ को फसल विविधीकरण, दमोह को मृदा एवं जल संरक्षण, ग्वालियर को प्राकृतिक खेती खुशहाल किसान और बालाघाट, भिंड, खंडवा, रतलाम की झांकियों को प्राकृतिक खेती की थीम पर पुरस्कार दिया गया। इसके साथ ही मंदसौर जिले की कृषि विभाग को झांकी का संतावना पुरस्कार दिया गया है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगली खबर आप देखेंगे 27 जनवरी 2022 को राज्य शासन द्वारा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में 18 जनवरी को हुई राज्य मंत्रिपरिषद की बैठक में लिए गए निर्णय के पालन, पालन में लोक परिसंपत्ति प्रबंधन विभाग के अंतर्गत मध्य प्रदेश राज्य परिसंपत्ति प्रबंधन कंपनी एसपीवी का गठन किया गया है। और इसमें आप देखेंगे कि मध्य प्रदेश राज्य परिसंपत्ति प्रबंधन कमेटी कंपनी तथा प्रस्तावित एसवीपी की अधिकृत शेयर पूंजी 1000 करोड़ एवं प्रदत्त पूंजी 10 करोड़ रखा जाना प्रस्तावित है। और एसबीपी के गठन के उपरांत शेयर पूंजी का 100% अंशदान मध्य प्रदेश सरकार द्वारा वहन किया जाएगा। मध्य प्रदेश राज्य परिसंपत्ति प्रबंधन कंपनी का प्रशासकीय विभाग मध्य प्रदेश के लोक संपत्ति परिसंपत्ति प्रबंधन विभाग होगा। कंपनी के संचालक मंडल का भी गठन किया गया, जिसके अध्यक्ष मुख्यमंत्री और उपाध्यक्ष मुख्य सचिव होंगे। मंडल के सदस्यों में वित्त, लोक परिसंपत्ति प्रबंधन, लोक निर्माण, राजस्व, वाणिज्यिक कर और नगरीय प्रशासन एवं विभाग के विभाग विकास के विभाग के प्रमुख सचिव होंगे। प्रबंध संचालक मध्य प्रदेश राज्य परिसंपत्ति प्रबंधक कंपनी को कंपनी को सदस्य सचिव बनाया गया है। और इसमें आप देखिए राज्य शासन ने संचालक मंडल के दायित्व भी निर्धारित किए हैं। इसके साथ ही कंपनी के लिए कार्यपालिक समिति का गठन कर उसके भी दायित्व निर्धारित किए गए हैं। राज्य शासन ने कंपनी के लिए वित्त पोषण की व्यवस्था पसंदीदा संरचना के साथ वार्षिक व्यय भी दिया है, तय किया है। और मध्य प्रदेश राज्य परिसंपत्ति प्रबंधक कमेटी कंपनी इस एस पी बी के निम्नलिखित दायित्व निर्धारित किए गए हैं। इसमें आप देखेंगे लोक परिसंपत्ति के युक्ति युक्त प्रबंधन के संबंध में नीति दिशा निर्देश को तैयार करना, अंतर्विभागीय विमर्श और समन्वय के माध्यम से राज्य एवं सार्वजनिक उपक्रम की परिसंपत्तियों का युक्ति युक्तिकरण, समुचित उपभोग सुनिश्चित करना, शासन एवं सार्वजनिक उपक्रम की परिसंपत्तियों संपत्तियों के मुद्रीकरण तथा प्रबंधन के लिए विभिन्न विकल्पों का मूल्यांकन करना, अनुपयोगी परिसंपत्तियों के लिए प्रबंधन एवं मौद्रीकरण हेतु आवश्यक कौशल कौशल एवं युक्तायुक्त मानव संसाधन तैयार करना, सूचना प्रौद्योगिकी एवं भौगोलिक सूचना तंत्र के माध्यम से राज्य की नरतन योग्य परिसंपत्तियों की पंजी तैयार करना, परिसंपत्तियों के मूल्य को बढ़ाने के लिए आवश्यक विकास कार्य जिसमें जिससे परिसंपत्ति का बेहतर प्रबंधन हो सके, और शासकीय विभागों उपक्रमों को सेवा शुल्क के आधार पर परिसंपत्तियों के मुद्रीकरण और प्रबंधन के लिए सहकार सलाहकारी सेवा प्रदान करना, आवश्यकता अनुसार विभिन्न वित्तीय संस्थाओं से ऋण प्राप्त कर इसे लोकहित के विभिन्न कार्यों में उपयोग करना इसका काम है। अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। ये आप देखेंगे कि कब की बात है, 25 जनवरी 2022 को तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर राष्ट्रपति ने 2022 के लिए 128 पद्म पुरस्कारों की घोषणा की। मध्य प्रदेश के आठ व्यक्तियों को इन पुरस्कारों की सूची में शामिल किया गया है। कितने? पांच व्यक्तियों को। और आप सभी जानते हैं कि ये पुरस्कार उन्नीस सौ चौवन में शुरू हुए थे। कब? उन्नीस सौ चौवन में। पद्म पुरस्कार देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, जिनमें तीन श्रेणियों में प्रदान किया जाता है। इन तीन श्रेणियों में पद्म विभूषण हो गया, पद्म भूषण हो गया, पद्म श्री हो गया। और असाधारण और विशेष सेवा के लिए पद्म विभूषण, उच्च कोटि की विशेष सेवाओं के लिए पद्म भूषण, और आप देखिए किसी भी क्षेत्र की विशेष सेवा के लिए पद्मश्री पुरस्कार दिया जाता है। ये पुरस्कार विभिन्न विषयों क्षेत्रों अर्थात कला, सामाजिक कार्य, सार्वजनिक मामले, विज्ञान, इंजीनियरिंग, व्यापार, उद्योग, चिकित्सा, साहित्य, शिक्षा, खेल, सिविल सेवा इत्यादि क्षेत्रों में प्रदान किए जाते हैं। इन पुरस्कारों की घोषणा राष्ट्रपति द्वारा हर वर्ष गणतंत्र दिवस के अवसर पर की जाती है। आमतौर पर मार्च अप्रैल में राष्ट्रपति भवन में आयोजित किए जाने वाले औपचारिक समारोह में ये प्रदान किए जाते हैं। इस वर्ष राष्ट्रपति ने 128 पद्म पुरस्कारों प्रदान करने की मंजूरी की है, जिनमें दो जोड़ी पुरस्कार किसी जोड़ी को दिए पुरस्कार की गणना एक पुरस्कार के रूप में की जाती है। इस सूची में चार पद्म विभूषण, सत्रह पद्म भूषण और एक सौ सत्रह पद्मश्री पुरस्कार दिए गए। पद्म पुरस्कार प्राप्त करने वालों में चौंतीस महिलाएं भी हैं। इन सूची में दस व्यक्ति विदेशी एनआईए, पीआईबी, ओसीआई श्रेणी के अंतर्गत हैं और तेरह व्यक्तियों को मरने के बाद ये पुरस्कार दिया गया है।
2022 के लिए घोषित पद्म पुरस्कारों की सूची में मध्य प्रदेश के निम्नलिखित व्यक्ति शामिल है। भोपाल के स्वर्गीय डॉक्टर नरेंद्र प्रसाद मिश्रा, इन्हें मरने के बाद दिया गया चिकित्सा के क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार दिया गया। इसी प्रकार अर्जुन सिंह धुर्वे को कला, अवध किशोर जड़िया को साहित्य और शिक्षा और राम सहाय पांडे को और सुश्री दुर्गाबाई व्याम को कला के क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त फिजिशियन डॉक्टर स्वर्गीय डॉक्टर नरेंद्र प्रसाद मिश्रा ने भोपाल गैस त्रासदी के बाद हजारों पीड़ितों हेतु असाधारण चिकित्सा व्यवस्था के लिए कार्य किया था। डिंडोरी के डिंडोरी के अर्जुन सिंह ने बेगा नृत्य और संस्कृति को प्रवाहमान रखते हुए लोक कला को शिखर पर पहुंचाया। वहीं मंडला की सुश्री दुर्गाबाई व्याम ने गोंड लोक कला की चित्रकारी को न केवल प्रवाहमान रखा बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसकी पहचान भी दिलाई। सागर जिले के प्रतिभावान कलाकार राम साहेब पांडे ने बुंदेलखंड के गीत संगीत संस्कृति की पहचान राई नृत्य को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिष्ठा दिलाई एक तरह से। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगली है 28 जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश के नगरीय विकास एवं आवास मंत्री भूपेंद्र सिंह ने बताया कि राज्य शासन द्वारा चलाए जा रहे मास्क की जीवन अभियान में 28 जनवरी तक दो लाख इक्यानवे हजार छह सौ इकतीस मास्क जरूरतमंदों को वितरित किया जा चुके हैं। यह अभियान बीस फरवरी को 20 जनवरी को सभी नगरीय निकाय को एक साथ किया गया था। एक बात आप लोग इसमें याद रखिएगा कि मास्क ही जिंदगी है। किससे है ये आप देखिए, मास्क लगाने से संबंधित है, ठीक है, कोरोना महामारी, तो ये आप लोग याद रखिएगा इसमें। 28 जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश राज्य शासन द्वारा डॉक्टर बी आर अंबेडकर सामाजिक विज्ञान विश्वविद्यालय महू में अनियमितताओं के कारण कुलपति डॉक्टर आशा शुक्ला को हटाते हुए धारा एक सौ धारा चवालीस लागू किया है। और आप देखते हैं कि विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर आशा शुक्ला के विरुद्ध प्राप्त प्रशासनिक और आर्थिक अनियमितताओं की शिकायत इंदौर सभायुक्त संभागायुक्त द्वारा की गई जांच में सही पाई गई। जांच प्रतिवेदन के आधार पर कुलपति के खिलाफ कार्रवाई की गई। उन पर पंचायती राज प्रशिक्षण के दौरान बिना विधिवत प्रक्रिया का पालन कर राशि खर्च करने, परामर्श एवं अतिथि विद्वानों की नियुक्तियों में अनियमितताओं, बिना सक्षम स्वीकृति के विश्वविद्यालय में अध्ययनशालाओं का गठन करने के संबंध में आरोप लगे थे। साल ही कुलपति पर जांच के दौरान शिकायतों के संबंध में मूल दस्तावेज जा, भी जांच समिति को उपलब्ध नहीं कराने का आरोप लगा है। वहीं राज्यपाल गंगू भाई पटेल ने शासकीय होलकर साइंस कॉलेज के प्राध्यापक डॉक्टर डी के शर्मा को डॉक्टर बी आर अंबेडकर सामाजिक विज्ञान विश्वविद्यालय इंदौर का नया कुलपति नियुक्त किया है। और याद रहे, इससे पहले कुलपति डॉक्टर आशा शुक्ला भोपाल की बरकतुल्ला विश्वविद्यालय में विभागाध्यक्ष थी। उस समय भी इन तरह इन पर इस तरह के आरोप लगे थे। अगली खबर की तरफ चलते हैं। 29 जनवरी 2022 को जबलपुर से लोकसभा सांसद राकेश सिंह ने बताया कि भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में नर्मदा नदी के तट पर लम्हेटा गांव में देश के पहले जियो पार्क की स्थापना को मंजूरी दी है। जबलपुर जिले के नर्मदा जिले के नर्मदा नदी के लम्हेटा गांव में, ठीक है। इस पार्क की स्थापना मध्य प्रदेश पर्यटन विभाग द्वारा लगभग पैंतीस करोड़ पैंतीस करोड़ रुपए की लागत से की जाएगी और जीएसआई ने इसकी विस्तृत रिपोर्ट तैयार करने के लिए एक दशमलव तीस करोड़ रुपए की राशि स्वीकृति की है। और याद रहे, यह स्थल प्राकृतिक विरासत के संरक्षण के लिए यूनेस्को की भू विरासत की अस्थायी सूची में पहले से मौजूद है। नर्मदा घाटी में विशेष रूप से जबलपुर के भेड़ाघाट लम्हेटा घाट क्षेत्र में कई डायनासोर के जीवाश्म पाए गए। 1828 में भारतीय सिविल सेवा अधिकारी विलियम स्लीमैन द्वारा लम्हेटा बेड से पहला बेड से पहला डायनासोर जीवाश्म एकत्रित किया गया था। भेड़ाघाट जो सफेद संगमरमर की चट्टानी चट्टानी संरचना के लिए जाना जाता है, में पंद्रह दशमलव बीस करोड़ रुपए की लागत से एक विज्ञान केंद्र भी बनाया गया, जिसकी लागत केंद्र और राज्य सरकार द्वारा साझा की जाएगी। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये आप देखते हैं कि 29 जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के मोतीलाल नेहरू स्टेडियम में बीटिंग द रिट्रीट कार्यक्रम आयोजित किया गया। इसी के साथ इस साल के गणतंत्र दिवस समारोह का समापन हुआ है। बीटिंग द रिट्रीट कार्यक्रम की शुरुआत राज्यपाल मंगूभाई पटेल को सम्मान प्रकट करने के लिए साथ हुई है और इसके बाद मध्य प्रदेश पुलिस के ब्रास बैंड, मास्क बैंड और पाइप बैंड और आर्मी बैंड ने सामूहिक वादन की मनोहरी प्रस्तुति दी है। पुलिस ब्रास बैंड द्वारा देशभक्ति, फिल्मी, भारतीय शास्त्रीय संगीत, भारतीय राग, पश्चात क्लासिकल संगीत की मनोहारी धुनें निकाली हैं और इसी कड़ी में हिंदी फिल्मों की गीतों की सुमधुर संगीतमय प्रस्तुति दी है। और इसके बाद सभी बैंड द्वारा पार मार्च पास्ट करते हुए बैंड बार सामूहिक प्रस्तुतियां दी गई। याद रहे, देश में बीटिंग द रिट्रीट कार्यक्रम आयोजित करने वाला मध्य प्रदेश एकमात्र राज्य है, जहां प्रतिवर्ष उनतीस जनवरी को पुलिस द्वारा राजधानी भोपाल में कार्यक्रम आयोजित किया जाता है। और राष्ट्रीय स्तर पर नई दिल्ली में रायसीना हिल्स के विजय चौक पर भारतीय थल सेना, वायुसेना और जल सेना के बैंड दलों द्वारा वादन और मार्च पास्ट की आकर्षक सामूहिक प्रस्तुति राष्ट्रपति के समक्ष की जाती है। याद रहे, बीटिंग द रिट्रीट का आयोजन अर्धसैनिक बलों की एक सुदीर्घ प्राचीन परंपरा है। जब युद्ध के बाद सैन्य टुकड़ियां वापस अपने कैंपों में जाती थी आती थी, तब युद्ध के तनाव को कम करने के लिए मनोरंजक बैंड वादन का कार्यक्रम रखा जाता था। भारत में इस कार्यक्रम के साथ ही गणतंत्र दिवस कार्यक्रमों का औपचारिक समापन भी होता है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये है 29 जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश के नगरीय विकास और आवास मंत्री भूपेंद्र सिंह ने बताया कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के निर्देशानुसार फरवरी 2022 को स्वच्छता संकल्प माह के रूप में मनाया जाएगा और स्वच्छता संकल्प माह 1 से 28 फरवरी तक आयोजित होगा। स्वच्छता संकल्प माह का उद्देश्य स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 की तैयारी पूरी कर प्रदेश को देश में सर्वोच्च स्थान लाना है। और इंदौर आप देखते हैं टॉप पर बना हुआ है, आप सभी जानते हैं। मंत्री भूपेंद्र सिंह ने बताया कि मुख्यमंत्री ने स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में प्रत्येक निकाय को ओडीएफ प्रमाणीकरण प्राप्त करने, गार्बेज फ्री सिटी की स्टार रेटिंग में नगर निगमों को 5 स्टार और अन्य नगरीय निकायों को न्यूनतम 3 स्टार प्राप्त करने के निर्देश दिए हैं। साथ ही स्वच्छ सर्वेक्षण की प्रेरक दौड़ श्रेणी में सभी निकायों को कम से कम गोल्ड सिल्वर प्राप्त करने के निर्देश भी दिए हैं। स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में जिला कलेक्टरों को भी पुरस्कृत किया जाना है और स्वच्छ सर्वेक्षण अभियान को और अधिक प्रभावी बनाने के लिए सभी नगरीय निकायों में 26 जनवरी से स्वच्छ प्रतिष्ठान सर्वेक्षण भी शुरू किया गया है। स्वच्छता संकल्प माह 2022 के लिए जारी कैलेंडर में 1 से 5 फरवरी तक थीम स्टार रेटिंग, 6 से आप देखें 10 फरवरी तक ओडीएफ, 11 से आप देखें 15 फरवरी तक सिटीजन फीडबैक और एंगेजमेंट, और आप देखें 16 से 20 फरवरी तक समस्त अधोसंरचना निर्माण गतिविधियां आयोजित की जाएंगी। इस दौरान 26 से 16 से 20 फरवरी तक एफएसटीपी का मटेरियल रिकवरी केंद्रों, कंपोस्टिंग इकाइयों, सामुदायिक तथा सार्वजनिक शौचालयों के निर्माण कार्य पूरा किया जाएगा। मुख्यमंत्री द्वारा 21 से 25 जन फरवरी तक संवाद समीक्षा और अधोसंरचना का लोकार्पण, 25 से 27 फरवरी तक स्वच्छ सर्वेक्षण और 28 फरवरी को समापन गतिविधि की जाएगी। और समापन दिवस पर नगरीय निकायों की टीम कचरा संग्रहण वाहनों के साथ नगर में भ्रमण भी करेंगी। यह दिन पृथकी पृथकीकृत कचरा संग्रहण दिवस के रूप में आयोजित किया जाएगा और साथ ही वार्डों में कचरा संग्रहण वाहनों के चालकों और सहयोगियों को सौ श्रीफल से सम्मानित भी किया जाएगा। अब तो आप देखिए कि आपके घर घर आते हैं ना लेने कचरा। इकतीस जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई पटेल और गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने होमगार्ड मुख्यालय में शिल्प उपवन का लोकार्पण किया है। और शिल्प होमगार्ड मुख्यालय के शिल्प उपवन में देश के शीर्षस्थ शिल्पकारों द्वारा होमगार्ड लाइन में पत्थरों को तराश कर शिल्पांकन किया गया है। शिल्प उपवन में विघ्न विनाशक गणेश, कामधेनु, शब्द ब्रह्मा, चालक पक्षी, शिव शक्ति, प्रकृति, उल्कापिंड रूपी पत्थरों के श्रेष्ठ जीवंत प्रति स्थापित किए गए हैं। पाषाण पत्थरों में रचे गए इन नयनाभिराम शिल्प ईश्वर प्रकृति और इंसान के रिश्तों का बाखूबी एहसास कराते हैं। शिल्प उपवन लोकार्पण समारोह में प्रदेश के चार डिवीजन को मल्टी यूटिलिटी व्हीकल की चाबियाँ सौंपी गई हैं और ग्वालियर की डिविजनल कमांडेंट मनीष सिंह चौहान, जबलपुर के रोहितास पाठक, भोपाल की उषा डामोर, उज्जैन की प्रीति बाला सिंह ने चाबियाँ प्राप्त की हैं। और इस अवसर पर आपदा प्रबंधन के कार्य को तकनीकी रूप से उन्नत बनाने के लिए सभी जिलों को टैबलेट भी प्रदान किए गए हैं। और इस कार्यक्रम में दस जिलों भोपाल, इंदौर, दमोह, ग्वालियर, श्योपुर, होशंगाबाद, शाजापुर, सतना, उमरिया, कटनी के अधिकारियों को प्रतीकात्मक रूप से टैबलेट प्रदान किए गए हैं। होमगार्ड मुख्यालय में राज्यपाल मंगूभाई पटेल और गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने आपदा के समय में होमगार्ड एसडीईआरएफ के जवानों द्वारा किए गए उत्कृष्ट कार्यों पर केंद्रित चित्र प्रदर्शनी देखी है और संकट के समय में उपयोग में आने वाले आपदा प्रबंधन के आधुनिक उपकरणों का अवलोकन भी किया है इसमें। ठीक है, ये भी याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। इकतीस जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने राज्य स्तरीय और जिला स्तरीय सीधी भर्ती में ओबीसी को ओबीसी वर्ग, पिछड़ा वर्ग को 27% आरक्षण लागू करने का आदेश जारी किया है। और सामान्य प्रशासन विभाग के आदेश अनुसार जो पद खाली रह गए उन्हें अनुसूचित जाति के लिए 16, अनुसूचित जनजाति के लिए 20 और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 27%, ईडब्ल्यूएस के लिए 10 और शेष अनारक्षित श्रेणी के तहत पदों से भरा जाएगा। इसके साथ ही महिलाओं के लिए कुल 33% पद आरक्षित होंगे। मध्य प्रदेश सरकार ने ओबीसी आरक्षण 14% से बढ़ाकर 27 कर दिया था। यह आरक्षण 8 मार्च 2019 की तिथि से लागू माना जाएगा और इसी प्रकार ईडब्ल्यूएस आरक्षण 2 जुलाई 2019 से लागू माना जाएगा। और आरक्षण के चक्कर में ही आप देखिए MPPSC का पेपर आपका फंसा हुआ है। इससे पूर्व 9 सितंबर 2019 को मध्य प्रदेश सरकार ने स्कूली शिक्षा, स्वास्थ्य और चिकित्सा विभाग की भर्ती छोड़कर शेष सभी विभागों में अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए बढ़ा हुआ 27% आरक्षण लागू किया था, जिस पर मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने रोक भी लगा दी थी। इससे पहले मध्य प्रदेश में सीधी भर्ती में ओबीसी वर्ग को 14% आरक्षण मिलता था, वहीं ईडब्ल्यूएस को कोई भी आरक्षण नहीं मिलता था। ईडब्ल्यूएस यानी कि जो आर्थिक रूप से पिछड़े जो सामान्य वर्ग के लोग हैं उनकी बात हो रही है।
तो इस तरह से आप देखिए जनवरी में जो घटनाएं घटी हैं उनसे महत्वपूर्ण पॉइंट आपकी परीक्षा के लिए कौन से हो सकते हैं, उनके बारे में हम लोगों ने बात कर ली है। अगली क्लास में हम लोग फरवरी 2022 में जो घटनाएं घटी हैं उनके बारे में बात कर लेंगे। आपके कोई सवाल हो, सुझाव हो मेरे लिए तो भेज सकते हैं आप लोग।